इस समवाद को मैं चाहता हूँ कि देश के लिए कोई दिशा बनाने वाला दिशा इस्थापित करने वाला बन जाएं इस द्रश्टी से मैं कुछ तथ्याप के बीच रफना चाहता हूँ हमारे भारत की सिक्षा व्यवस्था के बारे में एक बार अंग्रेजों ने बहुत गंभीर और खराब टिपणी की थी सन 1931 में महात्मा गांधी गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए लंदन गए थे और अंग्रेजों की सरकार के साथ उनका वारता लाप चल रहा था अंग्रेजों की तरफ से जो गांधी जी से समबाद करने वाली टीम थी या उनका जो समू था उस समू के जो बहुत प्रमुख लोगों में से एक उन्होंने गांदी जी को एक बहुत खराब बात कही उन्होंने ये कहा कि अगर अंग्रेज भारत नहीं आते तो भारत की सिक्षा व्यवस्था तो कभी भी बन नहीं पाती गांदी जी ने इसका विरोध किया और उन्होंने कहा कि अगर अंग्रेज नहीं आते तो भारत की सिक्षा व्यवस्था ज़्यादा अच्छी होती क्योंकि अंग्रेजों के आने के पहले की भारत की सिक्षा व्यवस्था बहुत ही उत्तम थी ये गांदी जी ने कहा तो अंग्रेज अधिकारियों ने गांदी जी से कहा कि आप ऐसा किस आधार पर कहते हैं तो गांदी जी ने कहा कि मेरे देश को मैंने बहुत नजदीक से देखा है गाउं गाउं में मैंने प्रवास किया है वहाँ जो कुछ भी सिक्षा व्यवस्था के पुराने खंडहर दिखाई दे रहे हैं उनके आधार पर मैं कह सकता हूँ कि भूत काल में हमारी सिक्षा व्यवस्था बहुत अच्छी थी और बहुत मजबूत थी उसी समय गांदी जी के साथ उन अंग्रेज अधिकारियों का विवाद हो गया और गांदी जी की गोल में जयात्रा समाप्त होने के बाद अंग्रेज अधिकारियों ने अपनी तरफ से एक वक्तव विजारी किया जो लंदन के सभी प्रमुक समाचार पत्रों में छपा और उसमें ये कहा गया कि गांदी जी को अपनी देश की सिक्षा व्यवस्था के बारे में गर्व है लेकिन उनके पास इस बात का कोई आधार और सबूत नहीं है कि भारत की सिक्षा व्यवस्था अंग्रेजों के आने के पहले कैसी थी ये गांदी जी के पास कोई प्रमान नहीं है लिहाजा हम मानेंगे नहीं कि गांदी जी की बात सही है और इस तरह से उस पर एक बहस चल पड़ी भारत लोटने के बाद महात्मा गांदी ने उस बहस को बंद नहीं किया और लगातार उसको जिन्दा रखा गांदी जी के जो बहुत नजदी की लोगों में से काम करने वाले एक व्यादी जो इस समय भी जीवित हैं और जो भारत के बहुत प्रमुक इतिहासकारों में माने जाते हैं उनका नाम है प्रोफेसर धरमपाल जब भारत आज़ाद हो गया 15 अगस्त 1947 को तो प्रोफेसर धरमपाल जो गांदी जी के साथ भारत छोड़ो आंदोलन में शामिल हुए थे उन्होंने गांदी जी को पूछा कि अच्छा अब मेरा काम क्या है आज़ादी आ गई, सरकार बन गई, अब बताइए मेरा काम क्या है तो गांदी जी ने कहा कि देखो मैं 1931 में गोलमेच सम्मिलन में लंदन गया था उस समय अंग्रेज अधिकारीयों ने मुझे ये कहा था कि भारत में अंग्रेज अगर नहीं आते तो भारत की सिक्षा व्यवस्था तो कुछ भी नहीं होती मुझे ये बात सही नहीं लगती लेकिन मेरे पास इसको साबित करने के लिए कोई प्रमान नहीं है मैं तुमसे उम्मीद रखता हूँ कि तुम भारत की सिक्षा व्यवस्था के बारे में जितने भी संभव हो प्रमान एकठे करो, दस्तावेज एकठे करो, तथ एकठे करो और उसके आधार पर ये सत्य साबित करो कि अंग्रेजों से आने के पहले की भारत की सिक्षा व्यवस्था कैसी थी दरंपाल जी ने गांधी जी के इस वाक्य को या गांदी जी के इस कथन को अपने जीवन का उद्देश बना लिया और वो भारत छोड़कर लंदन चले गए लंदन के बाद दुनिया के कई देशों में घूमते रहे फ्रांस में रहे, जर्मनी में रहे यूरोप के देशों में 40 साल उन्होंने अध्यन और अध्यापन किया बहुत समय तक वो पढ़ाते रहे, जीविका चलाने के लिए, कुछ पैसा बनाने के लिए लेकिन मूल उद्देश ये था कि भारती सिक्षा व्यवस्था कैसी थी अंग्रेजों के आने के पहले उसके प्रमाण एकत्रित करना, दस्तावेज एकत्रित करना और उनके आधार पर कोई अधिकार पूर्वक बात कहना शुरी धरमपाल जी के 40 साल के अथक प्रयासों से कुछ हजार दस्तावेज मिले जो अलग-अलग स्थानों से उन्होंने लिए उनका एक साथ जब बैठ कर विशलेशन किया तो पता चला कि अंग्रेजों के आने के पहले की सिक्षा व्यवस्था बहुत ही अच्छी थी अभी थोड़े दिन पहले हमारे देश में एक घटना घटित हुई वो इस से बहुत जुड़ी हुई है जो मैं कहने जा रहा हूँ हमारे देश के जो वरतमान प्रधान मंत्री हैं डॉक्टर मनमोहन सिंग ये थोड़े दिन पहले आक्सफोर्ड विश्विद्याले में गए थे और इनको आक्सफोर्ड विश्विद्याले ने मानद डॉक्टरेट की उपादी दी थी जिस दिन ये समारो आयोजित हुआ था उस दिन मैंने उसका लाइफ टेली कास्ट देखा था सीधा प्रसारन और उस सीधे प्रसारन में लगबग मैं दो ढ़ाई घंटे बैठा रहा टीवी के सामने देखता रहा कि क्या क्या हो रहा है उस कारिकरम में 40 मिनिट का तो व्याक्यान हुआ डॉक्टर मनमोहन सिंग का और उसके अलावा कुछ दूसरी औप्चारिक ताएं हुई मनमोहन सिंग जी ने जो व्याक्यान दिया इस आक्सफोर्ड विश्यु विद्याले के पद्वी ग्रहड समारोह में वो बहुत ही तकलीफ देने वाला था और किसी भी स्वाभिमानी भारती नागरिक को नीचा दिखाने वाला था उन्होंने अपने व्याक्यान की शुरुआत ही यहां से की कि हम अंग्रेजों के बहुत आभारी हैं जो उन्होंने भारत में आकर अपनी सरकार बनाई हम अंग्रेजों के बहुत आभारी हैं जो उन्होंने भारत में आकर सिक्षा व्यवस्था दी हम अंग्रेजों के बहुत आभरी हैं जो उन्होंने भारत में आकर नियाए व्यवस्था इस्थापित की हम अंग्रेजों के बहुत आभरी हैं कि उन्होंने भारती और लोगों को विग्यान सिखाया हम अंग्रेजों के बहुत आभरी हैं कि उन्होंने भारतिय नागरिकों को विज्ञान और तक्नीकी का अंतर समझाया हम अंग्रेजों के बहुत आभारी हैं कि उन्होंने अंग्रेजी भाशा हमें बताई और ऐसा ही वो 40 मिनट बोलते रहे अगले दिन क्या हुआ लंदन के सभी समाचार पत्रों में हमारे भारत के प्रधान मंतरी डॉक्टर मनमोहन सींग का ये वक्तव चपा और इस वक्तव के साथ सभी समाचार पत्रों में समपाद किये टिप पनी भी चपी और ज्यादातर समाचार पत्रों के समपाद किये में ये लिखा गया कि हमारे देश के एक पूर्व प्रधान मंतरी विंस्टन चर्चिल ने सन 1945 में भारत के बारे में ये कह दिया था कि ये देश आजाद होने लायक देश नहीं है और भारत के प्रधान मंतरी डॉक्टर बन्मोहन सिंग ने कल लंदन में व्याख्यान देकर ये सिद्ध कर दिया कि भारत आजादी के इतने साल के बाद भी अभी मानसिक रूप से गुलाम है जिस देश का प्रधान मंतरी अभी भी अंग्रेजों के गुलगान करता हो उस देश की प्रजा की मानसिक गुलामी की स्थिती क्या होगी इसका अंदाजा हम लगा सकते हैं वगरा वगरा खूब लंबी संपाद की टिपणी उस पे की गई मेरे कुछ दोस्तों ने वो संपाद की टिपणियां अलग-लग अखवारों से काट कर भेज दिया उसके बाद मैंने डॉक्टर मनमहन सिंग के लिए एक पत्र लिखा जो लगबग 200 पेज का है वो पत्र नहीं एक किताब हो गई और मैंने उनसे कहा कि हमें बड़ी शर्म आती है कि आप भारत के प्रधान मंत्री हैं जो भारत के बारे में कुछ भी नहीं जानते हमें शर्म आती है कि आप भारत के ऐसे प्रधान मंत्री हैं जिनोंने भारती अताका कुछ समझने की भी जीवन में कोशिश नहीं की है भारत अंग्रेजों के पहले कैसा था भारत की सिक्षा अंग्रेजों के पहले कैसी थी भारत की तक्नीकी और विग्यान अंग्रेजों के पहले कैसा था हमारा भारत अंग्रेजों के पहले उद्द्योग और व्यापार में किस इस्थान पर दुनिया में टिका हुआ था ये सब बातें अगर आप दस्तावेजों के आधार पर जरा समझें और जानें तो बहुत अच्छा होगा आप अगली बार ऐसा गुलामी का वक्तव देने से बचेंगे आपको सुनकर हिरानी होगी कि मैंने ये जो पत्र लिखा ये पत्र मनमहन सिंग के कारियाले में पहुँचा और एक लाइन का उत्तर आया कि आपका पत्र मिला और हम उसको कारिवाही के लिए भेज रहें मैंने तो लिखा था हमारे देश के प्रधान मंत्री को और उसमें पत्र तो एकी पन्ने का था बाकी 249 पनने के तो दस्तावेज जो ये सिद्ध करने के लिए मैंने उनके पास भेजे कि आप पहले इन दस्तावेजों को पढ़ें और देखें कि अंग्रेजों के आने के पहले का भारत कैसा था सिक्षा व्यवस्था के इस्तर पर तकनीक और विज्ञान के इस्तर पर उद्ध्योग और व्यापार के इस्तर पर हर इस्तर पर चिकित्सा व्यवस्था के इस्तर पर जहां तक भी संभव हो मैंने उसमें जानकरी दी उसमें से एक हिस्से की छोटी जानकरी मैं आपसे भी शेयर करना चाहता हूँ कि भारत की सिख्षा व्यवस्था कैसी थी और जिस समय हमारी सिख्षा व्यवस्था ऐसी थी उस समय यूरोप की सिख्षा व्यवस्था कैसी थी भारत की सिख्षा व्यवस्था के बारे में सबसे ज़्यादा काम जिनों ने किया है वो कुछ अंग्रेज ही है एक अंग्रेज अधिकारी भारत में आया जो लगबग 40 साल यहां रहा उसका नाम था विलियम एडम विलियम एडम बहुत उच्छिस तरका अधिकारी था अंग्रेजों की जो संसत का एक हिस्सा है हाउस अफ लॉर्ड्स उसमें बहुत दिनों तक वो संसत था और भारत में उसको बहुत उच्छिस तरका अधिकारी बना कर भेजा गया था उसकी हैसियत इतनी बड़ी थी कि वो भारत में आकर अगर गवर्नर को या वाइसराई को कोई सुझाओ दे दे तो वाइसराई उसको कानून बनाने के लिए मजबूर होता था विलियम एडम इस इस्तर का अधिकारी था उस विलियम एडम के नीचे काम करने वाले कुछ अधिकारी थे जिनमें से एक था मेकॉले टीवी मैकॉले मैकॉले की तो आपने बार बार चर्चा सुनी है बार बार नाम भी सुना है लेकिन विलियम एडम के बारे में शायद आप में से कम लोग जानते होंगे क्योंकि ये मैकॉले का बॉस था मैकॉले भारत में सिक्षा व्यवस्था के बारे में इतना भी अभ्यास करता था वो अपने immediate boss William Adam को भेशता था तो William Adam ने भारत की सिक्षा व्यवस्था पर एक report तैयार की और वो report लगबग 1700 कुछ पन्ने की है 1780 पन्ने है उस report में वो report संसद में पेश की गई संसद माने अंग्रेजों की संसद में house of commons में पेश की गई और इस report की आधार पर अंग्रेजों को पता चला कि भारत की सिक्षा व्यवस्था कैसी है William Adam की report मैंसे कुछ तत्य मैं आपको देता हूँ जो इस समय अंग्रेजी संसद के records पर है आप जानते हैं कि house of commons और house of lords में जो भी बहस होती है वो सभी record में रहती है और जो record में आ जाती है वो उनका documents बन जाती है दस्तावेज बन जाती है और फिर British Parliament की एक press है जिसको हंसाड कहते है वो जरूरत पढ़ने पर समय समय पर ये documents को प्रकाश्चित करती रहती है तो भारत की सिक्षा व्यवस्था पर विलिया मेडम की report जिसमें जगे जगे पर मैकॉले की दी गई टिपणी मैं पहले मैकॉले की एक छोटी सी line आपको सुना देता हूँ मैकॉले और मिलिया मेडम भारत की सिक्षा व्यवस्था के बारे में अंग्रेजों की संसद में जब बात कर रहे हैं तो घंटों घंटों उन्होंने बात की है एक दिन ये टीवी मैकॉले दो फरवरी सन 1835 को ब्रिटिश पारलेमेंट के हाउस अफ कॉमेंस में खड़ा होके भाशन दे रहा है और कह रहा है कि मैंने भारत का उत्तर दक्षिन पूरब पश्चिम पूरा इलाका घूम लिया है ऐसा कोई छेत्र नहीं है जो मैंने भारत का नहीं देखा है और मैंने भारत का बाहरी छेत्र भी देखा है आंतरिक छेत्र भी देखा है देखने के बाद मैं जो कह रहा हूँ आप उस पर विश्वास नहीं करेंगे लेकिन जो सत्य है वो मैं आपको कहूंगा उसको मैं अपने अंदर रोक नहीं सकता सत्य क्या कह रहा है वो कह रहा है कि संपुन भारत को उत्तर दक्षिन पूरब पश्चिम में घूम लेने के बाद उसने अंग्रेजी का एक मुहावरा इस्तेमाल किया है I had traveled length and breath कोई बेरोजगार आदमी देखने को नहीं मिला गाओं के किसी कोने में किसी इस्थान पर बैठा हुआ कोई ऐसा व्यक्ति ना मिला जो किसी पर पराश्रित हो आज तक मैंने किसी ऐसे व्यक्ति को भारत में नहीं पाया जो अपना जीवन चलाने के लिए दूसरों के आगे हाथ फैलाता हो और ये ज़्यादा पुरानी बात नहीं है 1835 में वो बोल रहा है आज से लगबग आप कल्पना करें तो 170 साल पहले बोल रहा है तो 170 साल पहले इस देश में कोई भिकारी नहीं था जी रध्यान से सुनिया इस बात कोई भिकारी नहीं, कोई बेरोजगार नहीं फिर वो कहता है विलियम, ओ स्वरी, टीवी में कॉले कि मैंने दुनिया के बहुत शहर देखे है पैरिस देखा है, बरलिन देखा है, हैंबर्ग देखा है मौस्को देखा है, फ्रेंक्फर्ट देखा है, शिकागो देखा है, नुई यॉर्क देखा है, लंदन तो अपना है, ही बारबार देखा है, लेकिन इन सभी शहरों की कुल संपत्ती भारत के एक शहर से भी बहुत कम है। तो उसको पूछा गया प्रश्ण कि वोताओ वो कौन सा शहर है, तो कहता है भारत का एक शहर सूरत और यूरोप के सारे शहर एक बाजू में, तो भी सूरत इन सभी पे भारी पड़ता है, इतनी संपत्ती इतना धन मैंने उस शहर में देखा है। और वो कहता है कि इतना धन और संपत्ती जिस समाच के पास हो, उस समाच को गुलाम बनाना एकदम मुश्किल है। भारत का धन, भारत का बेवब और भारत की संपत्ती को खतम करने के लिए तुमारे पास क्या योजना है, तो कहता है भारत की सिक्षा व्यवस्था को खतम करो। वो कहता है कि भारत में जितना भी धन है, संपत्ती है, बैभव है, ये भारत की सिक्षा व्यवस्था के कारण है तो कोई सांसत पूछ लेता है कि अच्छा बताओ भारत की सिक्षा व्यवस्था कैसी है तो उसको पूछा गया क्या संपूर्ण भारत में एक जैसा है तो उसको पूछा गया क्या संपूर्ण भारत में एक जैसा है तो उसको पूछा गया क्या संपूर्ण भारत में एक जैसा है तो उसको पूछा गया क्या संपूर्ण भारत में एक जैसा है तो उसको पूछा गया ठानवे प्रतिशत है 98% है उत्तर भारत में लगबग 82 प्रतिशत के आसपास है मद्ध भारत और बचे हुए भारत में लगबग 87 प्रतिशत के आसपास है तो मैं कह सकता हूं कि लगबग भारत साक्षर है उसी समय एक दूसरा सांसत खड़ा हो के पूछता है कि अच्छा आप यह बता सकते हैं कि इंग्लेंड की स्थिती क्या है मूख है जिसको बृटेन कहा जाता है इसमें कुल साक्षर्ता सत्रे प्रतिशत बी नहीं है तो फिर पूछ रहे हैं कि भारत वह कारण क्या है इसКА भारत में इतनी साक्षर्त और हमारे यां कुछ भी नहीं तो वो कह रहा टीवी में कौले के इस समय भारत में साथ लाख 32,000 revenue villages हैं राजस्वाले गाओं तो non revenue वाले उसने कब वो मुझे नहीं मालूँ वो कहरा साथ लाख 32,000 राजस्व गाओं हैं और ऐसा एक भी राजस्व गाओं नहीं हैं जहां पर इसकूल की व्यवस्था नहीं है तो फिर उसको प्रश्ण पूछा गया कि क्या भारत के इसको स्कूल कहते हैं तो उन्हें का नहीं नहीं मैंने कहा है स्कूल भारत के लोग इसको गुरुकुल कहते हैं उसने गुरुकुल को स्कूल में ट्रांसलेट किया है बाद में वो कहता है कि शायद मेरे पास कोई शब्द नहीं है जो गुरकुल के बराबर हो तो मैं स्कूल कहता हूँ तो हम ऐसा मान लें कि मैकॉले बोल रहा है दो फरवरी अठारे सो पेंटीस को हाउस अफ कॉमंस में कि भारत के साथ लाक बत्तीस जार गाउं में कोई भी ऐसा गाउं नहीं है जहां पर गुरकुल ना हो इसका अर्थ क्या है हर गाउं में एक गुरकुल है फिर उसको पूछा गया इस गुरकुल में क्या होता है तो उनका पढ़ते हैं पढ़ते हैं तो कितने विद्यारती हैं तो उसने का सबसे बड़ा गुरकुल मैंने देखा है वो 20,000 विद्यार्थियों का है और जो सबसे छोटा गुरुकुल मैंने देखा है वो 200 विद्यार्थियों का है माने जो गुरुकुलों के बड़े होने का अंदाजा हम लगाना चाहें तो 200 विद्धियार्थियों से लेकर 20,000 विद्धियार्थियों तक के गुरुकुल इस देश में चलते हैं 1835 के आसपास फिर वो पूछ रहे हैं कि ये जो 20,000 विद्धियार्थियों का गुरुकुल है इसके व्यवस्था कैसे होती है ये तो बहुत बड़े विद्यार्थियों का समू है, कैसे पढ़ाते हैं, व्यवस्था कैसे होता है तो वो कहता है कि भारत के इन सभी गुरुकुलों में मॉनिटोरियल एजुकेशन होती है मॉनिटोरियल एजुकेशन का मतलब हम सब समझते है कि आचारी ने किसी विद्यार्थी वर्ग को तैयार किया मान लीजे उसमें पचास विद्यार्थी अब वो पचासों विद्यार्थी अपने से नीचे वालों को पढ़ाएंगे और वो पचास विद्यार्थियों ने जिनको पढ़ाया वो उन से अपने नीचे वालों को पढ़ाएंगे तो वो कहते हैं कि एक आचार अगर है और उसके साथ पचास साथ विद्यारतियों का समू है जिनको वो नियमित रूप से पढ़ाते हैं तो वो बीस हजार विद्यारतियों का गुर्कुल आराम से समालते हैं और उसने परिभाशा दिया है कि जो आचार बीस हजार विद्यारतियों के गुर्कुल को समालते हैं उनको भारत में कुल पती कहा जाता है कुल पती माने बीस हजार विद्यारतियों के समू की सिक्षा व्यवस्था करवाने वाला व्यक्ति उसको कुलपती कहा जाता है फिर उसको पूछा गया है कि ये जो गुरकुल चलते हैं इन में विद्यार्थी हैं वो किस वर्ग के हैं तो वो कहता है कि भारत के नागरिक चार वर्णों की बात करते हैं रामवन, छत्रिय, वैश और शुद्र तो वो कहता है कि ये सभी विद्यार्थी इन समूहों में से आते हैं तो एक अंग्रेज उसको पूछ रहा है कि हमने तो कभी सुना था कि भारत में ज़्यादा सिक्षा ब्रहमणों के लिए है वो कहता है नहीं दस्तावेज बताते हैं कि ब्रामणों के लिए भी सिक्षा है वैशियों के लिए भी है छत्रियों के लिए भी है और शूद्रों के लिए भी है तो फिर उसको पूछ रहे हैं कि क्या तुम परसेंटेज में ये बता सकते हो कि ब्रामण कितने हैं, वैशे कितने हैं, छत्रिय कितने हैं, शूद्र किसने हैं तो वो कहता है कि दक्षुन भारत के जितने गुर्कुल हैं उनमें शूद्रों की संख्या सबसे जादा है और पश्चिम भारत के जितने गुर्कुल हैं उनमें वैशियों और ब्रामणों की संख्या लगभग बराबर है और उत्तर भारत के जितने गुर्कुल हैं उनमें सब से ज़ suddenly हैं और बाकिय जो तीन हैं ब्रामन वैष्य और शूद्र ये लगभग बरावर हैं और मध्य भारत में लगभग सब बराबर हैं को तो कुछ लोग चौंग जाते हैं वह यह केंते हैं यह कैसे संभव है कि शूद्रों की संख्या दक्शुन भारत के गुर्द गुरुकुलों में सबसे ज़्यादा है तो वह कहता है शूद्रों की ही नहीं दक्षण भारत के गुरुकुलों में महिलाओं की संख्या लड़कियों की संख्या भी सबसे ज़्यादा है तो वो एक उत्तर दे रहा है प्रश्न का जिसमें वो बोल रहा है कि दक्षिन भारत के गुरुकुलों में लगबग 58 प्रतिशत लड़कियां है और 42 प्रतिशत लड़के है तो फिर उसको पूछा गया ये कैसे संभव हो रहा है भारत में तो कहता है कि इट क्वाइट तो भारत में सबी जगे लड़कियों की संख्या लड़कों से जादा है और आप जानते हैं कि 1881 में अंग्रेजों ने जब पहला सेंसस कराया पहला जनसंख्या सर्वेक्षन कराया तो उसमें भी रेशियो यही निकलता है महिलाएं लगबग 53 प्रतिशत हैं और 47 प्रतिश अध्यापक हैं तो वो कहता है कि वो सम महिलाएं ही हैं लड़कों को पढ़ाने के लिए पुरुष हैं लड़कियों को पढ़ाने के लिए महिलाएं हैं तो फिर उससे पूछा जा रहा है कि यह जो अध्यापक पढ़ाते हैं इनके लिए कोई ट्रेनिंग सेंटर हैं क्या त पूछा जा रहा है कि अच्छा ये बताओ भारत के इन स्कूलों में माफ करो गुरुकुलों में क्या विशे पढ़ाये जाते हैं तो वो गिना रहा है कि 18 विशे पढ़ाये जाते हैं 18 विशे पढ़ाये जाते है सबसे ज़्यादा किस विशे पर जोर दिया जाता है तो वो कहता है कि भारत के गुरुकुलों में सबसे ज़्यादा गणित पढ़ाया जाता है तो ये गणित कौन सा पढ़ाया जाता है तो वो कहता वैदिक गणित पढ़ाया जाता है तो फिर अंग्रेज पूछ रहे हैं कि हमारे यहां एक कॉमर्शियल मैथमेटिक्स है तो उनका भारतवाले उसको पढ़ते नहीं है और उसमें उनकी जादा रूची भी नहीं है वो वैदिक मैथमेटिक्स में जादा रूची लेते है फिर दूसरा कौन सा विषय है जो सबसे ज़्यादा पढ़ाया जाता है गणित के बाद तो 있으रा सबसे जा बड़ा विषय है खगोल शास्त्र इसको सब भारतवासी पढ़ते है फिर तीसरा कौन सा विशह है तो वो कहता है मैटलर जी माने धातु विज्ञान फिर चौथा कौन सा विशह है तो वो कहता है कि कारीगरी कारीगरी माने जो विबिन्न तरह की कारीगरियां गाओं में रहती है हमारे सभी गाओं में अठारे तरह के कारीगर होते हैं कोई लोहे का काम करने वाला, कोई लकडी का काम करने वाला, कोई बांस का काम करने वाला, कोई मिट्टी का काम करने वाला, तो वो कह रहा है कि सभी गुरुकुलों में ये कारी-गरी पढ़ा ही जाती है, अठारे विशह उसमें अलग है, फिर वो पूछ रहा है कि इसके आगे के विशे बताओ तो कहते हैं वो कि एस्टो फीजिक्स पढ़ाते है एस्टो फीजिक्स समझते हैं modern science का विशे है और भारत में 1835 में सभी गुरु-कुलों में ये पढ़ाया जाता है एस्टो फीजिक्स फिर और क्या पढ़ाते हैं तो कहते हैं रसाइन शास्त्र पढ़ाते हैं रसाइन शास्त्र के साथ और क्या पढ़ाते हैं तो कहता है चिकित्सा शास्त्र में क्या विशे हैं तो वो कहता है और शल्ल किरिया दूसरा है मनि सरजरी है और मेडिसिन है और ऐसे ऐसे करके वो अठारे विशे को गिनाता है तो फिर वो पूछते हैं कि कैसे संभव है कि भारत के विद्यारती ये अठारे विशे पढ़ लेते हैं तो वो बताता है कि भारत के विद्यारतियों को गुरकुल में जब प्रवेश मिलता है तो वो सामनी रूप से पांच वर्ष के होते हैं और जब वो गुरुकुल से पढ़कर निकलते हैं तो उनकी उम्र 21 और 22 वर्ष के होती है लगबग उनको इतना समय मिलता है 15 साल का जितने में वो सब पढ़ लेते तो फिर उनको पूछा गया कि ये विशक कैसे पढ़ाय जाते हैं रोज पढ़ाय जाते हैं तो उसने का नहीं नहीं रोज नहीं पढ़ाय जाते हैं एक एक करके पढ़ाय जाते हैं एक एक करके पढ़ाय जाते हैं में सब विशे पढ़ाये जाते हैं फिर वो पूछ रहा है परिक्षा कैसे होती है तो उनका भारत में परिक्षा होती नहीं है परिक्षा नहीं होती है तो कैसे पता चलता है वो पूछ रहे है बहुत सारे MPs के evaluation का तरीका क्या है तो उन्होंने कहा कि यहां के जो आचारे और सिक्षक होते हैं वो विद्यारतियों को जब एक विशह पूरा पढ़ा देते हैं तो उसी के आधार पर उनके कौशल को जानने के लिए हुनर को परक्षने के लिए कुछ काम उनको दे दिये जाते हैं वो काम कितनी कुशलता से करते हैं इसके आधार पर तै होता है ये नहीं है कि classroom में बैठकर तीन घंटे का कोई question paper solve कर रहे हैं classroom में रट लिया है और answer sheet पर vomiting कर रहे हैं ऐसा नहीं है भारत में उसने मजाक में कहा है लेकिन ये गंभीर है समझने के लिए तो उसको पूछा के आए कि अच्छा आप जरा बताओ कि हमारी England की स्थिती क्या है अगर ऐसी सिख्षा भारत में है तो England में तो कहता है जी England में तो अभी 70% ही साक्षरता नहीं है और वो कह रहा है कि जब भारत में 7,32,000 गुर कुल है तो पूरे England में कुल मिलाकर 240 भी स्कूल नहीं है और जो स्कूल है उनमें गणित पढ़ाना तो किसी को नहीं आता है वो एक ही विशे पढ़ाते है और वो है Bible और कुछ पढ़ाने को इनको नहीं है मुझे थोड़ा इंट्रेस्ट आया William Adam की रिपोर्ट पढ़ने के बाद तो मैंने England के पिछले 400 साल के इतिहास के दस्तावेज इकठे किये तो पता चला कि England में सोलवी शताबदी तक तो कोई भी स्कूल नहीं था आप जरा ध्यान से सुनना इन बात हो सोलवी शताबदी तक तो कोई स्कूल नहीं था East India Company जब भारत आई है तब उनके यहां एक स्कूल खुला था चर्च के पिछवाडे में गैरेज में गैरेज समस्ते हैं जहां गाड़ियां खड़ी की जाती है एक गैरेज हुआ करता था जो मुश्किल से 15-20 फिट लंबा 15-20 फिट चोड़ा लंदन के एक चर्च में ये लंदन में आप कभी जाएं तो उनका जो स्कूर है जहां पर उनकी पार्लिमेंट है उसके बगल में वो चर्च आज भी है तो उसकी पीछे के हिस्से में छोटे से में इस्कूल खुला था जो उनको पढ़ाता था बाइबल तो बाइबल पढ़ाने वाले इस्कूल उनके इहां शुरू हुए उसके पहले तो कोई इस्कूल ही नहीं था तो इंग्लेंड और यूरोप के इतिहास क्या बताते हैं सिख्षा के बारे में तो आप जरा सोचो और सुनो यूरोप का जो सबसे बड़ा इतिहासकार सबसे बड़ा दार्शनिक सबसे बड़ा फिलोसफर सबसे बड़ा सब कुछ जो यूरोप में भगवान के अगला अवतार माना जाता है उसका नाम है प्लेटो प्लेटो सबसे महान वो यह कहते है यह तो ईश्वर का ही अंच है माने ईसा मसी के बाद यूरोप में अगर किसी की इज़त है तो वो प्लेटो की है प्लेटो के बारे में यूरोप के सारे के सारे अर्थशास्त्री, सारे के सारे दूसरे शास्त्री, चाहे वो फिजिक्स वाले हों, कैमिस्ट्री के हों, बॉटनी के हों, जुलोजी के हों, इंजिनिरिंग के हों, मेडिकल के हों, सब मानते हैं, the whole of the European civilization is a footnote of plateau. मतलब यूरोप की पूरी सब्विता जो है न, प्लेटो के footnote जैसी है, माने प्लेटो ने जितना कुछ लिख दिया है, वो किसी पुस्तक के footnote में अगर है, तो उतनी ही पूरी यूरोप की सब्विता है, मतलब यूरोप की सब्विता का जनक प्लेटो ही है, प्लेटो ने अपनी जिन्दगी में कई महत्वपूर पुस्तकें लिखी हैं, उन में से दो का जिक्र करता हूँ, एक पुस्तक उसकी जो दुनिया में सबसे ज़्यादा चर्चित हुई है, दर रिपबलिक, गनतंत्र, और दूसरी पुस्तक जो बहुत चर्चित है पूरी दुनिया में, लाज, ल जरूरत सभी को नहीं होती, सिक्षा की जरूरत सभी को नहीं होती, समाज का जो प्रभू वर्ग है, प्रभू वर्ग से मतलब सरकार चलाने वाला वर्ग, राजा और राजा के नजदी, इनी को सिक्षित होना चाहिए, बाकी को सिक्षित होने की जरूरत ही नहीं होती, क्यो तो वो कहता है कि राजा और राजा के नजदीक का जो वर्ग है उसको आदेश देना है बाकी को तो सब उस आदेश का पालन करना है तो जो आदेश के पालन करता है उनको सिक्षित होने की क्या जरूरत है सिक्षा की जरूरत तो सिर्फ राजा को है और राजा के नजदीकी लो कहता है कि मेरा जो गुरू बोल गया है उसी पर मैं सहमत हूं सिक्षा की जरूरत सभी को नहीं होती समाज का जो प्रभू वर्ग है माने जो संचालन करता है राजी का उसके राजा मंत्री मंत्रियों के नजदी के अधिकारी बस इनको पढ़ाई होनी चाहिए बाकी किसी को नह अरिस्टोटल के बाद जितने भी फिलोसफर आये हैं और लेटेस्ट रूसो देकारते लेविनिज ये सब अपनी अपनी किताबों में लिख रहे हैं सिक्षा की जरूरत किसी को नहीं होती है अगर जरूरत है तो थोड़ा राजा को है माने यूरोप में प्लेटों के समय से चली हुई विचारधारा आज अठारवी शताबदी के सभी दारशनिकों तक सतत चली आई है सिक्षा सब के लिए नहीं है सिर्फ राजा के लिए और प्रजा के लिए प्रजा को जरूरत नहीं है सिक्षा की राजा के नजदी की लोगों को जरूरत है तो फिर ये सिक्षा क नहीं चाहिए कोई सिक्षक को पकड़ लाइए राजा को महल में आके पढ़ा देगा कोई सिक्षक को पकड़ लाइए राजा के बच्चों को उसके घर में पढ़ा देगा कोई सिक्षक को पकड़ लाइए मंत्रियों को वहां पढ़ा देगा इस्कूल की क्या जरूरत है तो प्रेटो को कई बार पूछे जाने वाले प्रश्णों में से एक है कि स्कूल क्यों नहीं चाहिए तो वो कहता यह फालतू का खर्चा है। वो यह कहता इस्कूल बनाने से अच्छा है एक बनाओ ऐसा इस्थान जहां पर मनोरंजन हो सके। स्कूल की क्या जरूरत है? घर में आके कोई पढ़ा देगा? क्या जरूरत है स्कूल की? तो इसलिए इंगलेंड में, इंगलेंड के पड़ोसी, फ्रांस में, जर्मनी में, स्वीडन में, सुर्जरलेंड में, 16-17 शतापदी तक एक भी स्कूल नहीं खोला गया बात में क्या हुआ Christianity का असर जैसे जैसे बढ़ा यूरोप में आप जानते हैं कि Christianity यूरोप में 2000 साल पहले ही आई है उसके पहले यूरोप Christian नहीं था यूरोप की छोटी छोटी जातियां जंजातियां होती थी जो एक हजार से ज़्यादा हैं समू हैं छोटे छोटे वो अपना-पना धर्म और संस्कृती माना करते थी उनके हाँ इसाययत क्या होती है मालूम नहीं 2000 साल से इसाययत आई है तो जब इसायत का बहुत प्रचार हुआ और समाज और इसायत के बीच में संघर्श हुआ तब उन्होंने बाइबल इसकूल शुरू किये और वो बाइबल इसकूल पूरे इंगलेंड में फैले, फ्रांस में, जर्मनी में फैले तो वो कह रहा है टीवी में कोले के हमारे इहां तो कुछ सकूल चलते हैं, वहां सिर्फ बाइबल पढ़ाई जाती है और कुछ नहीं पढ़ाई जाती है और बाइबल भी पढ़ाई जाती है तो संडे को पढ़ाई जाती है, बस मंडे से सेटर डे छुट्टी रहती है और उन स्कूलों को इंग्लेंड के दस्तावेज़ों में संडे स्कूल्स कहा जाता है और ये स्कूल शुरू हुए है और आज तक चल रहे हैं आप यूरोप में कहीं भी जाएए संडे स्कूल्स आपको मिलेंगे जहां पर आप बाइबल पढ़ सकते हैं बाइबल में New Testament पढ़ाते हैं, Old Testament पढ़ाते हैं, दोई चीज़ें पढ़ाते हैं, इसके लावा कुछ नहीं, गनित क्या होता है, Physics क्या होती है, Chemistry क्या होती है, Metallurgy क्या होती है, Surgery क्या होती है, Medicine, Science, ये कुछ उनको अठारवी शताबदी तक मालूम नहीं है, ऐसा गरीब में 200 विद्यार्थी ले लिए, अब 200 स्क्वेर फिट में 200 विद्यार्थी कैसे बैठते होंगे, कल्पना गरलुआ, कितना इस्पेस होगा उनके पास, एक शब्द इस्तेमाल होता है, अंग्रेजों के यहां, Breathing Space, Breathing Space भी नहीं है, वो कह रहा है, Macaulay, कि हमारे तो Bible स्कूल तो हमें breathing space भी नहीं है, माने हर विद्यार्थी को घिच पिच में बैठना पड़ता है, जगे नहीं है उनके पास, लेकिन भारत के एक एक गुरकुल तो पाँच पाँच हेक्टेर में बने हुए हैं, एक हेक्टेर में लगबग पाँच एकड़ होते हैं, पचीस एकड़ म तरह से चलते हैं, विद्यार्थी सुबह आते हैं, शाम को पढ़के अपने घर वापस जाते हैं, फिर वो उसको पूछा जाता है, कि भारत के विद्यार्थियों को ये सारी की सारी जो सिक्षा दी जाती है, इसका कोई वर्गी करन है, क्लैसिफिकेशन है, तो वो बहुत पर उत्तर दे रहा है, जो हमें इस पर रिसर्च आज जरूरी है करना, वो ये कह रहा है कि भारत के विद्यार्थियों को दो चीज़ें पढ़ाई जा रही, एक तो सिक्षा है, दूसरी विद्या है, अब वो कहता है कि मुझे समझ में नहीं आता, सिक्षा कौन सी है, विद रुकुल में मुझे सुनाई देता है, अब हमको समझना चाहिए कि सिक्षा और विद्या ये दो अलग चीज़ें होती है, आज के समय में हमने इन दोनों का खिचड़ी बना दिया है, और ऐसा खिचड़ी बना दिया है, कि उसमें से चावल और मूं की दाल को बीन पाना ही बड़ा मुझकिल हो गया है, नाम सब है विद्याले और काम कर रहे हैं सिक्षाले का, हैं कि नहीं, कोई भी विद्याले ले लो, एक दो तीन नाम विद्याले, विद्याले, महा विद्याले, ये विद्याले, काम सब सिक्षाले का कर रहे हैं, नाम विद्याले रखा हुआ ह ऐसा घालमेल कर दिया है शायद यह मैकौले का असर है क्योंकि मैकौले को सिक्षा और विद्या में अंतर नहीं मालूम था हमें भी नहीं मालूम है हम जानते नहीं है कि विद्या क्या होती और सिक्षा क्या होती विद्या जो है ना अपनी जिंदगी को अध्यात्म के रास्ते पर ले जाने वाली अपने जीवन को उचा उठाने वाली आत्मा का परमात्मा से मेल कराने वाली मनश शरीर छूटने के बाद हमारी आत्मा परमात्मा से मिल जाए इन सब बातों को सिखाने वाली धर्म क्या है अधर्म क्या है न्याय क्या है अन्याय क्या है श्रेय क्या है अश्रेय क्या है छोडने वाला क्या है रग्रहन करने लाए क्या है ये सब ग्यान देने वाली या विवेक देने वाली ये तो हैं विद्याएं और बाकी हमने mathematics पढ़ लिया हमने chemistry पढ़ लिया हमने ये physics पढ़ लिया हमने ये commerce सीख लिया हमने वो ये है सब सिक्षा तो कह रहा है कि भारत के सभी गुर्कुलों में विद्या है और सिक्षा है लेकिन वो उसको इतना समझ में आ गया है कि ये जो विद्या है वो सिक्षा से उची है इसलिए भारत में गुर्कुल में जाने वाला सभी अपने को विद्यार्थी कहता है सिक्षार्थी कोई नहीं कहता अपने को क्योंकि मूल जो वो सीखने आया है वो कुछ और सीखने आया है खाली गणित सीखने नहीं आया है या खाली कॉमर्स सीखने नहीं आया या खाली मेटलर्जी सीखने नहीं आया विद्या सीखने आया है इसलिए विद्यार्थी कहलाना वो पसंद करता है अपने आपको और वो कहता है कि जितनी उची कल्पना भारत में है विद्या और सिख्षा की हम तो उसके दूर दूर कहीं नजदीक तक नहीं है फिर उसको पूछा जाता है कि अच्छा ये बताओ कि भारत में higher studies center है क्या तो कहता है कितने है तो संक्या गिना रहा है 5,AYEC mega 500 कुछ higher studies center का मतलब क्या है higher studies center का माने विश्य विद्याले उनकी जो परिभाशा है ना उस परिभाशा में विश्य विद्याले higher studies center हमने तो कुछ 2-4 نام सुने है एक नालंदा का हुआ करता था एक तक्षिशला का हुआ करता था लेकिन 1835 में मिकॉले बोल रहा है अपने पारलिमेंट में कि 15800 कुछ विद्धियाल है और वो ये कह रहा है कि ये जितने भी विश्छ विद्धियाले हैं ये किसी एक विशह के निपून है कोई एक विश है जैसे वो नाम लिखके बता रहा है मेरे पास ये सब नाम है 15800 और उसकी CD है अगर LCD प्रोजेक्टर हो तो मैं आपको दिखा सकता था लैपटॉप मेरे पास अभी है उसमें सब फीड किया हुआ है एक विद्याले है माफ करिए विश्व विद्याले है अमरावती विश्व विद्याले अमरावती विश्व विद्याले मशूर है किस बात के लिए वो मैटलर जी के लिए मशूर है धातु विज्यान सिखाया जाता है और पूरा विश्व विज्याले धातु विज्ञानियों से भरा हुआ है और धातु विज्ञान कई तरह का है जैसे कच्चे लोहे से फॉलाद बनाना जैसे जमीन में से लोहा तावा पीतल सोरी लोहा तावा सिल्वर माने चांदी और सोना ये जो दूसरी दूसरी बेशकीमती धातुएं निकलती है इनका एक्स्ट्रेक्शन कैसे किया जाए ये सिखाने वाला बने आज जो हमारे हाँ IIT में सिखाए जाता ना मेटलरजी में वही वहाँ उस समय उनिवर्सिटीज में सिखाए जा फिर वो कह रहा है एक विश्विद्याले में गया था कांगड़ा विश्विद्याले कांगड़ा मने हिमाचल तो वो किस के लिए मशूर है तो कहरा ये सरजरी के लिए मशूर है तो उसको पूछा जा रहा है कि किस तरह की सरजरी होती है तो कहता है जी हम सोच नहीं सकते वैसी सरजरी होती है और उसको उसने शब्द दिया है जिसको आज के equivalent अगर मैं कहूं तो rhinoplasty राइनोप्लास्टी सरजरी का latest science है 21 شतापदी का जिसमें आपके शरीर के किसी अंग के चमडे को निकाल कर किसी दूसरे अंग पर लगा दिया जाए और ये 1835 में वो बोल रहा है कि कांगडा विश्व विद्याले में तो ये सब सिखाया जाता है और सब सीखते हैं राइनो प्लास्टी तो वो कहता है मैंने मेरी आँखों से एक operation देखा है जिसमें पैर किये नीचे के हिस्से से माने गुटने से नीचे के हिस्से से चमडी निकाल कर नाक पर लगाई गई और वो कहता है 21 दिन में वो पूरा ठीक हो गया है पता ही नहीं चलता है कि इसका कोई operation हुआ है ग्राफ्टिंग जिसको कहते है इसकिन ग्राफ्टिंग और यह 1835 में भारत में होता है कांगडा विश्व विद्याले का उसने लंबा description किया है कि मैंने ऐसा देखा मैंने वैसा देखा फिर इसी तरह एक अंग्रेज अधिकारी है वो खड़ा होके चिलाने लगता हाँ मैंने भी देखा है करनल कूट उसका नाम जैसे ही उसने सुना तो वो भी खड़ा हो गया उसने का मैंने भी देखा है एक बार मैं भारत देश गया था हैदर अली के साथ मैंने युद्ध लड़ा था हैदर अली ने मुझे परास्त कर दिया था मेरी नाक काट दी थी मैं कटी हुई नाक लेके वहां से भागा था और बेलगाम नाम का भारत में कोई एक गाउं है वहां के एक वैद ने मेरी नाक का ओपरेशन किया था और जोड दिया था और अभी वो नाक मेरी ऐसी है वो खड़े वो के बोल रहा तो उसको सब सांसत पूछ रहें कि अच्छा तुम्हारी नाक ही काटी थी सिर्क्यों नहीं काटा क्योंकि तुम तो परास्त हो गए थे तो तुम्हारा सिर क्यों नहीं काट दिया तो वो कहता है भारत के राजा बड़े दयालू है उनके मन में बड़ी दया है दुश्मन को भी पूरा मारते नहीं है भंग भंग करके छोड़ देते हैं और भारत में नाक कटना ही बहुत बड़ी बदनामी की बात है हमारे यहां ऐसा कुछ तो यह करनल कूट के जो कहे हुए और मेकॉले के कहे हुए इन दस्तावेजों से अंदाजा लगता है कि सरजरी कोई बहुत उचे इस तरकी थी फिर इन सरजरी को करने वाले जो आचारे होते थे उन आचारेओं के उपकरण कैसे है उसका वो डिस्क्रिप्शन कर रहा है और आपको सुनकर आचारे होगा कि सामन ने रूप से सरजरी का एक आचारे आचारे माने आज का MS Master of Surgery उस जमाने का आचारे तो वो कहते हैं कि सामन ने रूप से एक आचारे के पास कम से कम 500 इंस्ट्रूमेंट्स तो होते ही है वो कहता है बीसियों तरह की तो उनके पास क्लिप्स है ये जो दो वाली होते ही ना पकड़ बीसियों तरह की और सभी उच्छ स्तर के लोहे से बनी हुई जिनमें कभी जंग नहीं लगता फिर वो कहता भारत वासी बिना जंग का लोहा बनाना तो दसवी शताबदी से जानते हैं हमने उनसे ही सीखा है हमको लोहा बनाने की तकनीक भारत से ही आई है और ऐसा लोहा बनाना जानते हैं जिस पे कभी जंग नहीं लगती वो आज भी कभी देखना हो तो चले जाए ये महरोली का खंबा खड़ा हुआ है वो कहता इनको ऐसा लोहा बनाना आता है तो इंस्ट्रूमेंट अच्छे अच्छे बना लेते हैं और वो एक मजे की बात कह रहा है कि जिस समय इंग्लेंड में हम चिकित्सा कराते हैं अपनी कोई बीमारी की तो उस समय अठारे सो पहतीस में इंग्लेंड में चिकित्सा क्या होती है जरा सुनिये और यहां कोई अलोपैथी डॉक्टर हैं तो वो जरा ध्यान से सुने अठारे सो पहतीस में इंग्लेंड में चिकित्सा व्यवस्था होती है तो क्या है एक ही चिकित्सा है उनके पास हिप्पोक्रेटिस कि मेडिसिनल सिस्टम एक हिप्पोक्रेटिस नाम का कोई आदमी हुआ इंग्लेंड में इसा से करीब 200 साल पहले एंग्लेंड मेनी ग्रीस में हुआ तो उसने कुछ सिद्धान्त दिये हैं वही सिद्धान तैलो पैथी का मूल आधार सतोतो हिपोक्रेटिस क्या करता है वह कहता है शरीर में कौई भी भी मारी घुस गयी तो उसका करन है कि रक्त आपका दूशित हो गया है कोई भी बीमारी हो सर्दी हो गई, जुकाम हो गया, बुखार आ गया खासी हो गई, आपको डाइरिया हो गया डिसेंट्री हो गई, लंग इंफेक्शन कुछ भी हो गया तो हिप्पोक्रेटिस एक ही बात में डाइगनोसिस देता है, कि आपका रक्त दूशित है अब इस दूशित रक्त को निकालो शरीर में से, यही चिकित्सा तो वो कहता है कि भारत वासी चिकित्सा कैसी करते है और हमारे डॉक्टर कैसी करते है वो कहता है कि जब मुझे बुखार आता है और मैं किसी डॉक्टर के पास जाता हूँ तो वो मेरी हाथ की नस काट देता है और उसमें से खून निकलने लगता है और वो कहता है ये खून जब तक निकलेगा नहीं तब तक बुखार तुमारा खतम होगा नहीं कभी-कभी मुझे डर लगता है कि खून के साथ जान न निकल जाए मेरी और वो यह कहता है कि भारत में जो चिकित्सा व्यवस्था है इतनी अद्बुत है कि कुछ बुखार आ जाए कितने से भी कितना बुखार आ जाए वो कुछ चूरन खिला देते हैं और अगले दिन अमेरिका की आजादी के बाद सबसे पहले राश्टुपती जोर्ज वाशिंगटन आपको मालूँ है उनकी मृत्तियू कैसे हुई उनको आया बुखार तो यह जो हिप्पोक्रेटिस मेडिस्नल सिस्टम है ना हाँ एक ही सिस्टम है उनके पास हिप्पोक्रेटिस मेडिस्न काट गया हां और कहा कि यह खून बहने दो अभी मैं सवेरे आओंगा आपको देखने तो दोनों हातों की नस कटी और रात भर में इतना खून बह गया कि सवेरे जॉर्ज वाशिंग अटन मरे हुए मिले यह मौडर्न हेलोपैथिक सिस्टम और मैं को ले कह रहा है कि जिस सम हम तो सिर्फ नस काट के खून निकाल के इलाज करते हैं बारत के लोग पता नहीं क्या-क्या जड़ी बूटियों से चूरन बनाते रहते हैं और वो कहता है कि इनके कॉंबिनेशन इतने परफेक्ट हैं कि एक दो बार ही खाना पड़ता है उसके बाद खाना ही नहीं पड़ से तो वो पूच रहें कितनी संख्या हो गई है तो इसमें का सोले हजार तो हो गई है पता नहीं आगे कितनी जाएकि उस जमाने में क्यों है दो कUI कुछ लोग अशर से नहीं है अभी यह देखिए फिलोसफी की बात जीवन एकांगी नहीं है और चुट कि एकांगी नहीं है तो इस میں सब तरह के ज्यान की जरूरत होती है तो हर विद्यारति को सबी तरह का ज्यान होना चाहिए विशे शक्डिता उसको किसी एक में होनी चाहिए ग्रान उसको सबतरे का होना चाहिए तो कहता है कि जो प्राइमरी लेवल की ग्रान है वो सब को दी जाती है मेडिसिन की, सरजरी की, मेटलर जी की मैथमेटिक्स की, जब वो विद्धियार्थियों की रुची उत्पन हो जाती है तो किसी एक विश्य में उनको विश्य शक्य बना दिया जाता है और फिर वो विद्यार्थी समाज में चला जाता है उसकी सिक्षा पूरी हो जाती है विद्या पूरी हो जाती है फिर वो समाज को अपनी सेवाएं देता है और वो एक बहुत महत्यू की बात कह रहा है कि भारत के विद्यारती इन सब गुर्कुलों से जब पढ़कर निकलते हैं तो उनको संकल्प कराया जाता है संकल्प कराया जाता है और संकल्प क्या कराया जाता है तो उनको ये कहा जाता है कि देखो ये जो ब्रह्मांड जगत है वो उसको अंग्रेजी में explain कर रहा है ठीक से नहीं कर पाया कहीं गलती है वो मैंने ठीक कर दिया है क्योंकि बहुत सारी चीज़ें उनके समझ की बाहर है जो हमारी समझ के लिए सामाने है क्योंकि हर सब्विता में कुछ बातें विशेश होती हैं जो दूसरी सब्विता में नहीं मिलती है तो बाहर वाला आकर उसको जिस चश्मे से देखेगा हमारा चश्मा उससे बिलकुल अलग होगा तो वो कह रहा है कि भारत में ऐसा बोलते हैं, मानते हैं कि ये जो ब्रह्मान्ड जगत है, इसमें मनुष्य ही नहीं है, मनुष्येतर बहुत सारे प्राणी हैं, पक्षी हैं, जीव हैं, जन्तु हैं, और सब भारत वासी मानते हैं कि सब में आत्मा हैं, सब में आत्मा हैं, और प्रजा में आत्मा ही नहीं होती प्लेटो का है यह मेरा नहीं है वो कहता है आत्मा सिर्फ राजा में है प्रजा में आत्मा है ही नहीं इसलिए कानून सब प्रजा के लिए है आदेश देने का अधिकार राजा को है और प्लेटो तो कहता है कि राजा के मुझ से जो निकल गया वही कानून प्रजा को उसी का पालन करना है अच्छा फिर प्लेटो ने स्ट्रेटिफिकेशन किया है कि राजा तो एक वर्ग है उसके नीचे के वर्ग के उसने वर्गी करण किया है कि प्रजा में पहला कौन तो कहता है कि ये जो उद्योग पती हैं व्यापारी हैं धंदा करने वाले ये पहले स्थर के दूसरे स्थर पर कौन तो अध्यापक हैं और कारीगर हैं और म्यूजिशियन हैं संगीत कार हैं पेंटर हैं आगे जादी दो तीसरे नमबर पर कौन? तो तीसरे नमबर पर खेत में काम करने वाले मजदूर हैं, फैक्टरी में काम करने वाले मजदूर हैं वो चौते नमबर पर कौन? तो कहता है इस्त्रियां महिलाएं वो चौते नमबर पर आखरी पांचमा कोई नमबर नहीं है वा तो वो कहता है प्लेटो कि मैं कभी कभी कलपना करता हूं कि प्रजामे गलती से आत्मा आ गई तो इस्त्रियों में तो कभी नहीं आती इसलिए वो लॉज में लिख रहा है कि कभी भी किसी नियाधीश को किसी इस्त्री की गवाही पर विचार ही नहीं करना चाहिए क्योंकि इस तरी को सत्य का ग्यान नहीं है उसको विवेक नहीं है क्योंकि उसको आत्मा नहीं तो आप जानते हैं ये जो मौडर्न जस्टीश जुडिशियल सिस्टम निकला जिसमें से IPC, CRPC और CPC आया और हमने बिना सोचे समझे उसको अपने देश में अपनाया इस जुडिशियल सिस्टम में 1950 तक किसी महिला की गवाही को माना ही नहीं जाता था यूरोप में अदालत में चलने वाले किसी भी मुकदमे में किसी महिला की गवाही नहीं मानी जाती थी तो क्या हुआ फिर यूरोप में एक बगावत हुई जिसको वीमेंस लिव कहा जाता है इस्त्री मुक्ति और इसका नेत्रत तो किया एक फ्रांसी सी लेखिका ने उसका नाम था सिमोन दाबोवार उसके एक गुरू हुआ करते थे जियोपाल सात्र जिनको आधुनिक दार्शनिकों में बहुत उचा इस्थान मिला हुआ तो सिमोन दाबोवार ने सालो साल आंदोलन चलाया तब फ्रांस में इतना हुआ कि किसी तीन इस्त्री की गवाही एक पुरुष के बराबर है इतना हुआ बस इतना ही हुआ और उसके बाद सिमोन दाबोवार मर गई और वो कहती थी कि मैं इतना ही करापाई यही मेरे लिए बहुत है कि कम से कम अदालत ने तीन महिलाओं की गवाही एक पुरुष के बराबर तो मानी और प्लेटो चुकि ये कहता था कि इस तरी में आत्मा नहीं होती है तो 1950 तक यूरोप के किसी भी देश में महिलाओं को वोट डालने का अधिकार नहीं था वोट डालने का तो छोड़ दो बैंक में एकाउंट खुलने का अधिकार नहीं था किसी महिला को एकाउंट खुलेगा तो उसके पती का खुलेगा महिला का नहीं खुलेगा और जो बिदवा है तो तो उसके बेटे के नाम से खुलेगा महिला के नाम से नहीं खुलेगा जो बेटा ही नहीं है तो तो पडोसी के बेटे के नाम से खुलेगा हाँ उसके नाम से वेंक एकाउंट नहीं खुल सकता और 1950 तक यूरोप के किसी भी शहर में महिला घर से अकेली नहीं निकल सकती क्यों आत्मा नहीं है तो पता नहीं कहां जाएगी तो उसलिए उसके साथ में पुरुष का होना जरूरी है वो चाहे तीन साल का ही क्यों नहीं हो और प्लैटो ने लिख दिया ना इस्तरी में आत्मा नहीं होती तो सारे यूरोपियन दार्शिकों ने कहा है कि इस्तरी तो मेज कुरसी जैसी होती है जब तक इस्तेमाल करो अच्छी लगती है नहीं लगती बाहर फेक दो दूसरी ले आओ ये है उनकी फिलोसफी तो मेकॉले ये सब वरणन कर रहा है कि हम तो सोची नहीं सकते हैं हमारे यहां महिलाएं गुरुकुल की आचारे हो सकती है वो कह रहा है भारत में आदे से ज़्यादा गुरुकुलों की आचारे महिलाएं आदे से ज़्यादा और वो कह रहा है कि ये सिर्फ गुरुकुलों की नहीं हाइर स्टडी सेंटर में भी यही है तो उसको पूछा जा रहा है कि ये भारत में ऐसा कैसे हो गया महिलाओं को इतनी सिख्षा मिल गई इतनी ऊपर आ गई तो वो कहते हैं भारत वाले बिलकुल विचित्र हैं ये कुछ और मानते हैं हम मानते हैं कि इस्तरी में आत्मा नहीं होती भारत वाले कहते हैं कि इस्तरी परमात्मा के सबसे नजदीक होती है क्योंकि उसमें पूरुष से कुछ गुण ज्यादा होते हैं। हमारे सभी शास्त्रों में आप ये देख सकते हैं। चाहे रिग्वेद में देखना हो तो देख लीजे। रिग्वेद के कई सूत्र रैसे हैं जो ये बताते हैं कि इस्त्री पुरुष से उंची है क्योंकि उसमें ईश्वरी ये गुण है और आज की जो modern science है न इसने इसको दूसरे तरह से कहा है कि इस्त्री में एक क्रोमोसोम जादा होता है वही सारा खेल खेलता है पुरुष में नहीं है इस्त्री तय करती है कि बच्चा होगा या नहीं होगा पुरुष में कोई दम नहीं है तो ये आज की modern science कहती है हमारी science तो बहुत पहले कह चुकी है कि इस्त्री इश्वर के सबसे नजदीक है हमारे कई शास्त्रों में ऐसे सूत्र है जो ये कहते हैं कि जब समाज को ये पता नचले कि क्या करना क्या नहीं करना तो इस्त्रियों से पूछो वो बताएंगे कि क्या करना क्यों क्योंकि उनको functional knowledge सबसे ज़्यादा होती है functional knowledge हम समझते है जो क्रियात्मक ग्यान है जिससे कुछ हो जाता है एसा ग्यान उनको सबसे ज़्यादा है और फालतू ग्यान पुरुषों को बहुत होता है और उसका तमशा देखना हो तो भारत की संसद को देख लो देखा आपने संसद में जो पुरुष संसद है वो मा वहन की गालियां देते हैं और इस्त्री सांसदों को चुपचाप निकल जाना पड़ता है भारत में पता है क्या माननिता है भारत में माननिता ये है कि भाषा का विकास इस्त्रियों ने ही किया है भाषा का विकास इस्त्रियों ने ही किया है पुरुष की ताकत नहीं है भाषा का विकास करने क्यों? क्योंकि भारतिय भाषाओं में भारतिय भाषा हैं पता है? संस्कृत, तमिल, तेलगु, कन्नड, मलियालम, बंगाली, मने बंगला, आसामी, उडिया ये सब भारतिय भाषा हैं और हिंदी, उर्दू मिलने से पहले अभी तो हिंदी, हिंदी नहीं रही है, उसमें बहुत कुछ उर्दू गुस गई है, फारसी पता नहीं क्या क्या गुस गया तो हिंदी, उर्दू मिलने से पहले और बाकी सब भारतिय भाषा हैं आपको मालूम है इन में गालिया नहीं है, एक भी गाली नहीं है। और गाली नहीं है तो ये सिद्ध करता है कि ये भाषा इस्त्रियों ने ही रची है। क्योंकि इस्त्रियों में कितना भी गुसा हो गाली नहीं निकलती उनके मुझे क्योंकि इश्वरी ये गुण है उनमें कुछ तो महकुले कह रहा है कि भारत में इस्त्री इश्वर के नजदीक है परमात्मा के नजदीक है और वो एक सूत्र सुना रहा है पता नहीं उसको कहां से मिल गया वो कहता है भारत के लोग ऐसा कहते है कि इस्त्री के बिना मोक्ष नहीं होता और ये एक दिन मुझे भी अनुवव हुआ है मैं दक्षन भारत में गया था एक गाहूं में व्याक्यांदे में वो गाहूं में एक मंदिर है बड़ा मशूर मंदिर है मैंने सोचा मैं भी दर्शन करूँ तो पुजारी ने का आप अंदर नहीं जा सकते हैं मैं पूछा क्यों कि आप ब्रह्मचारी हैं मैं पूछा तो क्या हुआ ब्रह्मचारी हूं अंदर नहीं जा सकता नहीं जा सकते क्यों नहीं जा सकता कि आप पवित्र नहीं है मैं पूछा वो कैसे उन्होंने का पवित्रता तो इस्त्री के आने के बाद ही आती है हाँ और वो ब्रह्मुचारी ने इतनी गंभीरता से कहा कि मैं देखने लगा उसका चरह ये बोल क्या रहा है तो उसने कहा कि इस्त्री के जीवन में आने के बाद ही पुरुष पवित्र होता है उसके पहले तो वो लंपट होता है तो मंदर में मुझे गुसने नहीं दिया उसने और वो कहता आप तो क्या हजारों साल से यहां कोई भी व्यक्ति बिना पत्नी के मंदर में गया नहीं है तो मैंने का ठीक है फिर कभी हो तो सोचूंगा तो मैं वापस चला आया यह बात को मेकॉले बोल रहा है वहां कि भारतवासी बोलते हैं कि मोक्ष इस्त्री के साथ ही होता है और हमारे सभी रिशी मुनी ग्रहस्त थे सद ग्रहस्त थे ब्रह्मचारी नहीं थे मैंने जितने रिशी मुनियों को आज तक पढ़ा है सब को तो नहीं पढ़ा लेकिन जितने को पढ़ा है सब ग्रहस्त थे इसलिए ग्रहस्त आश्रम कोई उची चीज है हमारे तो ये वो बोलता है कि जब उची चीज आपके पास है तो उससे और उची प्राप्त करने की ताकत है जो उची नहीं है तो ज़्यादा उची तो मिलेगी नहीं तो भारत में तो इस्तरी का ये हैसियत है कि वो अगर नहीं है तो परिवार नहीं है समाज नहीं है, संसकार नहीं है, भाशा नहीं है, ग्यान नहीं है इसलिए भारत में इस्तरिया तो बहुत उची है फिर वो कहता है कि हमारे यह इंग्लेंड में तो गाउं गाउं में इस्तरियों को मारते पीटते हैं, जलाबी दे देते हैं आपको मालूम है यूरोप में धाई हजार साल एक परंपरा चली है विच हंटिंग बहुत किताब में लिखी गई है इस पर बहुत लिखा विच हंटिंग समझते हैं विच माने क्या कहना चाहिए हिंदी दायन को ढूडना और उसको मारना यह बहुत बड़ा खेल चलता था यूरोप के सबी देशों में जर्मनी फ्रांस स्वीडन स्विज़न डेनमार्क नॉर्वेश सब देशों में और धाई हजार साल चलता था गाउं में ढूंड़ूंड के ऐसी महिलाओं को मारा जाता था जि पकड़ के उनको खीच लेना तरह तरह की अत्याचार उनके ऊपर होते थे और किस देश में किस साल में कितनी महिलाओं को भी चंटिंग किया गया इसके रिकॉर्ड साज कल में इकठे कर रहा हूँ तो हमारे हाँ जब सती प्रथा की कहानी चर्चित हुई ना विलियम वेंटिंग के द्वारा उसी साल में इंग्लेंड में 2700 से जादा महिलाओं को डायन कहके मार डाला गया उसी साल में अब हुआ क्या कहानी में कि विलियम वेंटिंग ने अपने देश में जो 2500 से जादा महिलाओं को डायन मरवाया कहके उसकी चर्चा तो की नहीं आज तक एक किसी महिला को इस देश में डायन सिद्ध करके मरवा दिया उसको इतना ग्लोरिफाई कर दिया कि भारत के सभी गाओं में यही होता है और विलियम वेंटिंग को तो कुछ समझ भी नहीं थी अकल भी नहीं थी अभी थोड़े दिन पहले इस प्रशन का मुझे उत्तर मिला भारत देश में आप जानते हैं कि 4500 से जादा बनवासी जातियां है 4556 है कुछ बनवासी जातियां जैसे गौंड है वो एक बनवासी जाती है ऐसे ही गौंड जैसे 4500 से जादा समू है इनके बीच में मैं पुछले कुछ सालों से घूम रहा हूँ और मैंने वहां देखा कि सती का मतलब क्या होता है सती कहते किसको है एक बार गौंड लोगों के एक बहुत बड़े सम्मेलन में गया और वहां किसी को सती किया जाना था मैंने का चल के देखूं यह होता क्या है सत्थी होना तो वहां हुआ ये था कि एक महिला के पती का दिहान्त हो गया स्वर्गवास हो गया और पती का स्वर्गवास हो गया तो उसकी अंतिम यात्रा के लिए गाउं के लोग जा रहे हैं अंतिम संस्कार वो ऐसे ही करते हैं, जैसे हम करते हैं, अगनी दाह करते हैं, लक्णियां इकटी करते हैं तो मैंने देखा कि उसकी पत्नी आती है, और उसके चारों तरफ प्रदक्षणा करती है और संस्कृत के मंत्र बोलते हैं कभी-कभी उनको भूल जाएं, तो वो अपनी भाषा के मंत्र बोलने लगते हैं लेकिन मंत्र उचार होता है, बराबर होता है, पूरे समय होता है जितने समय तक लाश जलती है, तब तक वो मंत्र उचार करते रहते हैं, कुछ ना कुछ बोलते हैं तो मंत्रो चार हो रहा है पत्नी उसकी प्रतक्षुना कर रही है तो एक चक्कर उसने लगाया और उनकी अपनी भाशा में सबके सामने हाथ जोड़ कर कहा कि आज मेरे पती का स्वर्गवास हुआ है समाज में ऐसा कौन सा समू है जो मेरी सुरक्षा की जिम्मेदारी लेगा व यह आवश्यक क्योंकि उसको जीवन बढ़ाना है तो इसलिए उसको सुरक्षा की जरूरत है प्राकरतिक सुरक्षा भी चाहिए दूसरे तरह की भी सुरक्षा चाहिए क्या मेरी बेटियां जिम्मेदारी लेंगी बेटियों ने हां बोल दिया तो आजाएगी नहीं बोला तो फिर चौथा चक्कर लगाईगी फिर वो पूछेगी कि क्या समाज के प्रतिष्ठित लोग जिनको हम क्या कहें महाजन महाजन लोग मेरी जिम्मेदारी लेंगे अगर उन्होंने हां बोल दिया तो आ जाएगी ना बोल दिया तो फिर चक्कर लगाएगी पांचवा फिर वो पूछेगी कि इस समाज के आचारे लोग उपाचारे लोग मेरी जिम्मेदारी लेंगे अगर हां बोला तो उनके पास आ जाएगी नहीं तो वाप जाएगी और आखरी चक्कर सात्मा जब लगाएगी तो वो पूछेगी कि क्या पुरोहित पुरोहित हम समस्ते हैं पूजा पाठ करा क्या पुरोहित मेरी जिम्मेदारी लेंगे अगर पुरोहितों ने हां बोला तो उनके पास आएगी नहीं तो चक्कर लगा के गाउं छोड़के चली जाएगी और गाउं कहेगा कि वो सती हो गई ये है सती होना और इसको बिगाड दिया अंग्रेजों ने क्या कहा कि उसको जवरजस्ती चिता में धकेल देंगे और ये कर देंगे फिर वो जाती कहा है उसके पीछे पीछे में गया तो उस गाउं का कोई मंदिर होगा वहां जाएगी और अपना बाकी जीवन उसी मंदिर में बिताएगी वो ये कहती है कि जब कोई जिम्मेदारी नहीं लेगा तो अब भगवान मेरे लिए जिम्मेदारी लेंगे तो मंदिर में जाके पूजा करेगी पाठ करेगी अपना जीवन उसी से चलेगा उसका और जैसे ही वो मंदिर में जाके पाठ पूजा करने लगेगी तो समाज की आधरनिय हो जाएगी और सब उसको साश्टा में दंडवत प्रणाम करेंगे फिर हम गोंड लोग कहेंगे कि ये हमारी सती है हम उसको explanation क्या देंगे वो पती के साथ जिंदा जला दी गई वो सती है सती होना कोई उचा कर्म रहा है इस देश में हम उसको समझ नहीं पाए अंग्रेजों ने जो description दे दिया उसी को अंतिम मान के हमने अपना मान लिया कि ऐसा ही कुछ होता होगा ये होता है और ये सिर्फ गोंडों में ही नहीं होता भीलों में भी होता है गोंड हैं भील हैं जितने तरह की जंजातियां हैं ज्यादा तर में ये होता है तो मैकॉले कह रहा है कि भारत में तो इस्तरियों का इस्थान बहुत उंचा है परिवार में उंचा है, समाज में उंचा है भाशा उनके यहां से निकली है functional knowledge उन्होंने समाज को दिया है इसलिए इन के लिए तो सब कुछ विशेश होता है इसलिए गुरुकुलों में आचारे इस्तर पर बहुत इस्तरियां है यह हिरानी की बात नहीं वो कहता हमारे समाज में उल्टी इस्तरियों का इस्तान सबसे नीचे है इसलिए हमारे यहां हर काम में वो सबसे पीछे है तो इस तरह की कुछ बाते हैं जो मेकोले के documents बताते हैं और बिलियम एडम ने इससे भी जादा कुछ खोज की है और उसके documents इससे भी आगे की कई बातें बताते हैं कि बारत के यह जो गुरुकुल है इन गुरुकुलों का योगदान क्या है समाज में तो बिलियम एडम ने एक गुरुकुल की कहानी लिखी है अपने दस्तावेजों में आंदर प्रदेश में कावेरी नदी के पास विशाखा पत्नम से थोड़ा दूर एक गुरुकुल है उसका नाम गाओं का मैं भूल रहा हूँ तो वो गुरुकुल है उसने क्या योगदान दिया है तो वो कहता है इसका योगदान क्या है तो विलियम एडम कहता है कि इस गुरुकुल के विध्यारती और आचारियों ने मिलके कावेरी नदी पर एक डेम बनाया है बांध बनाया है जो दुनिया का सबसे पहला बांध है मुझे नहीं मालूम था विलियम एडम के डॉकुमेंट्स पढ़ने के पहले कि दुनिया का सबसे पहला बांध भारत में बना है फिर जैसा उसने डिस्क्रिप्शन दिया है उसको खोजते-खोजते में पहुँच गया एक दे और अपनी आखों से देख के आया कि वो डैम अभी तक जीवित है उस डैम पर तेलगू भाशा में एक पत्थर लगा हुआ है जिस पर तारीक है सन 1238 में वो बना है आज से लगबग 800-800 साल पुराना है और वो डैम की विशेष्टा क्या है पत्थर और चूने से बना है और आप जानते हैं दक्षुन भारत में सबसे ज़्यादा प्रवाह वाली नदी है कावेरी कावेरी जो है ना पेरेनियल रिवर है साल के बारों महीने पानी रहता है उसमें और पानी का फ्लो सबसे तेज है और पानी का दबाओ भी उसका सबसे तेज है तो कावेरी नदी पर जहां सबसे तेज घती से पानी बेहता है उस नदी पर बांध बना दिया बांध की लंबाई कितनी है और उसकी चोड़ाई कितनी है लगबग एक किलो मीटर देड़ किलो मीटर के आसपास उसकी लंबाई है और बांध बनाया कैसा है ऐसा है जैसे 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 जै इसकी विशेष्टा क्या है? तो विशेष्टा ये है कि ये Z शेप में है. Z शेप में क्यों बनाया? स्ट्रेट लाइन में क्यों नहीं बना दिया? एक रेखी रेखा में क्यों नहीं बना दिया? तो कहता है इसका जबाब मुझे नहीं मालूँ. क्यों बनाया? सीधी रेखा कि दीवार को ऐसे ऐसे कर दो तो पानी का प्रेशर डाइवर्ट हो जाएगा और वो डेम कभी भी नहीं तूटेगा अब समझ में आया कि वो सवा 800 साल से कैसे जिन्दा है तो वो बोल रहा है कि ये एक गुरुकुल ने बनाया हुआ है और वो गुरुकुल विश जट में भी इसके बारे में वरणन है तो वो कह रहा है विल्यम एडम कि भारत के गुरुकुल में पढ़ने वाले विद्यार्थी और उनको पढ़ने वाले आचारी कितने समाज के काम करते हैं उसका ये नमूना है राजा डैम नहीं बनाते हैं विद्यार्थी और उनके अध्यापकों ने बना दिये ऐसी हजारों गोशालाएं गाउं गाउं में विद्यार्थियों ने और अध्यापकों ने बना दी ऐसी हजारों समाज उप्योगी चीज़ है जैसे धरमशालाएं कूएं पानी की रहेट ये सब विद्यार्थियों ने अध्यापकों के साथ मि कर समाज के इतने बड़े काम कर रहे हैं जो वर्षों वर्षों तक भारत के लोगों के उप्योग में आने वाले हैं तो इस तरह की थी हमारी सिक्षा व्यवस्था अब क्या हुआ इस सिक्षा व्यवस्था को जब मैकॉले ने फूरे ठीक से डिस्क्राइब किया लंदन में तो लंदन में ब्रिटिश पार्लेमेंट के सभी सांसोदों ने कहा कि अगर ऐसी सिक्षा व्यवस्था भारत में है तो भारत तो बहुत समुर्द शाली है पैसे वाला है यह हमें समझ में आता है कई गुरकुलों का उसने वरणन किया है जो क्रशी विज्ञान सिखाते हैं क्रशी शास्त्रे सिखाते हैं तमिल नाडू के कई गुरकुलों का जिक्र है जिसमें क्रशी विज्यान ऐसा सिखाया जाता है जहां एक एकड़ में 56 कुंटल चावल पैदा होता है उसकी विद्या वो सीखते हैं वहाँ पर आज भारत में जितने भी एगरी कल्चरल युनिवर्सिटीज है न वो एक एकड़ में 30 कुंटल से जादा धान कभी पैदा करके दे नहीं पाए लेकिन 1835 में विलियम एडम कह रहा है कि एक एकड़ में 56 कुंटल धान पैदा करना तो सामान्य बात है और ऐसी सिक्षा देने वाले विद्या देने वाले सेकड़ों गुर्कुल भारत में तो कुछ कृशी सिखाते हैं कुछ मेटलर्जी सिखाते हैं कुछ कंस्रक्शन इंजिनिरिंग में सिखाते हैं कुछ और कुछ सिखाते होंगे, ऐसे 18-20 विश्यों के सारे ये गुरुकुल है, तो वो कह रहा है कि भारत सुखी है, समरुद्ध शाली है, वो इन गुरुकुलों के कारण। तो वो कह रहा है कि अब भारत को अगर गुलाम बनाना है, तो इस सिख्षा विवस्था को जब तक हम तोड़ेंगे नहीं, तब तक भारत गुलाम बनता नहीं। तो फिर उसको पूछ रहा है, इंग्लेंड का राजा, कि अब आपके पास क्या योजना है। तो कह रहा है कि मेरे पास एक योजना है, कि हमारी जो सरकार भारत में चल रही है, उसको आदेश दिया जाए, कि भारत के ये जो गुरुकुल है, इंडिजनेस एजुकेशन सिस्टम वो कहते हैं इसको, भारत का इस्थानिय सिक्षातन्द, तो कह रहा हैं जो इंडियन एज इजुकेशन सिस्टम है, या इंडिजनेस एजुकेशन सिस्टम है, इसको कानून बना कर हम गैर कानूनी गोशित कर देंगे, इल्लीगल, कि ये सब कुछ अवैधानिक है, गैर कानूनी, उसके लिए कानून बना देंगे, लंदन में, यहां से वो चला जाएगा, भारत में उसको लागू करा देंगे थोड़े दिन में ये सब गुरुकुल बंद हो जाएंगे क्योंकि हमारे पास जब कानून आ जाएगा तो कानून के डंडे से हम इनको बंद करा देंगे कि ये इल्लीगल है बंद करो नहीं बंद करेंगे तो दंड देंगे उनको थोड़े दिन में दंड देते देते अपने आप बंद हो जाएंगे तब अंग्रेजों की संसद्न एक कानून बनाया जिसका नाम है Indian Education Act और वो पारित हुआ बाद में भारत की संसद में पारित हुआ और उसको लागू किया गया तो उसमें तय ये किया गया कि जितने भी गुरुकुलों में संस्कृत माध्यम से विद्या सिखाई जाती है वो सब गैर कानूनी फिर कहा गया कि जितने भी गुरुकुलों में इस्थानिय भाशाओं की मदद से जैसे तेलगू, तमिल, कन्नड, मलियालम, मराटी, गुजराती इनके माध्यम से विद्या दी जाती है वो भी गैर कानूनी तो कानूनी क्या? कानूनी वो जहां अंग्रेजी के माध्यम से सिख्षा दी जाती है वो कानूनी तो मेकॉले ने क्या किया? ये कानून लागू कराके फिर भारत के गुरुकुलों पर डंडा चलाया, बुल्डोजर चलवाए, एक एक करके उनका नाश किया जहां गुरुकुल बंद नहीं हो पाए, वहां के अध्यापकों को जेल में डाल दिया, विद्यारतियों को जेल में डाल दिया, कई कई जगे तो अत्यापकों के हाथ काट दिये गए, सिर काट दिये गए, कई कई गुरुकुलों में आग लगा दी गई, उनके पुस्तकाल जला दिये ये सब अंग्रेजों ने अत्याचार सौ साल तक किया 1840 से 1940 तक इधर वो अत्याचार करते गए भारत के गुर्कुल खतम होते गए दूसरी तरफ उन्होंने कॉन्वेंट इसकूल शुरू किये जो यूरोप में आज भी चलते हैं और किसी उद्देश की पूर्ती के लिए चलाए जाते हैं मैं आपको एक इंट्रेस्टिंग बात और बता दूँ कि जो अंग्रेजी दस्तावेजों का मैं अध्यन कर रहा हूं उसमें से एक और दस्तावेज है ये कॉन्वेंट क्या होता है यूरोप में एक बहुत खराब परंपरा है जो अभी 1950 तक चलती रही जैसे इस्त्रियों को वोट देने का अधिकार नहीं इस्त्रियों में आत्मा नहीं वो बेंक एकाउंट नहीं खोल सकते ऐसी एक बहुत खराब परंपरा इंग्लेंड में, फ्रांस में, जर्मनी सभी देशों में कि बच्चों को घर में रखना नहीं बच्चे पैदा हुए तो अनाथाश्रम में देना ये उनकी पुरानी परंपरा है और कई लोगों उन्हें तो क्या किया है कि बच्चों को पैदा होते ही घर के बाहर टोकरी में रख दिया कि अनाथाश्रम का कोई आएगा उठा ले जाएगा लेकिन कई बार कुत्ते उठा ले जाते हैं बेडिये उठा ले जाते हैं यूरोप का जो आधुनिक फिलोसफर्स में एक माना जाता है ना रूसो उसके पांच बच्चे पैदा हुए चार को उसने ऐसे ही छोड़ दिया घर के बाहर टोकरी में रखके दो को कुत्ते खा गए दो को नाथाश्रम वाले ले गए यूरोप में ये बहुत पुरानी परंपरा है बच्चों को लावारिस छोड़ना क्यों छोड़ना तो प्लेटो कहता है कि इस्त्री और पुरुष के आनंद के छणों में बच्चे बाधा हैं इसलिए मत रखो गर में ये प्लेटो की सिक्षा है वो कहता है कि अच्छे नहीं है बच्चे गर में रखना और वो ये कहता है कि जीवन का चरम तो आनंद ही है और वो भी शरीर का आनंद है वो गयता जीवन तो इसी के लिए मिला है कि हम शारीरिक आनंद की प्राप्ति करें और बच्चे इसमें बाद आए तो बच्चों को रखना नहीं घर में तो छोड़ देना तो वहाँ बच्चे छोड़ने की परंपरा है अब बच्चे छोड़े जाते हैं तो राजा उनकी व्यवस्था करें छोड़े हुए बच्चों की तो राजा कुछ संस्थाएं खड़ी करता है उन संस्थाओं को कॉन्वेंट कहते हैं कॉन्वेंट माने लावारिस बच्चों को पालने वाली संस्थाएं। अनात बच्चों को पालने वाली संस्थाएं। कॉन्वेंट माने अनात बच्चों के स्कूल, लावारिस बच्चों के स्कूल। तो यूरोप में ये कॉन्वेंट चलते हैं। तो ये मैकॉले कह रहा है क भारत में भी यही चलाएंगे तो कोई सांसत उससे पूछ रहा है कि भारत में कोई अनात होता है उसने का होता तो नहीं है लेकिन हम बनाएंगे होता तो कोई नहीं है क्योंकि भारत में किसी बच्चे के माता पिता भी मर जाएं तो उसके चाचा चाची है, ताउ ताई है, मामा मामी है, मौसा मौसी है, बुआ फूपा है, कोई तो लेगा उसको, यूरोप में तो है माता पिता तो भी छोड़ देंगे, तो यूरोप में ये जो लावारिस बच्चे हैं, इनको पालने के लिए कॉन्वेंट खड़े किये कलकत्ता में, और उस कॉन्वेंट में कोई पढ़ने नहीं आता था, तो इसने दूसरा कानून बनवाया, कि जो भारतवासी इस्ट इंडिया कंपनी और अंग्रेज सरकार की नौकरी करेंगे, और कलकत्ता में रहेंगे, उनको अपने बच्चे यहां भेजना आवश्यक है, नहीं तो नौकरी जाएगी, तो जवरजस्ती भारतवासी जो उनके आँ काम करते थे, उन्होंने अपने बच्चे भेजना शुरू किया, फिर धीरे एक कॉन्वेंट से दो हुआ, दो से तीन हुए, तीन से दस, दस से बीस, पचास सो, अब हजारों हो गए, अब भारत में ऐसा कोई गाओं नहीं, जहां कॉन्वेंट नहीं, तो मैकोले ने एक विश बीज डाल दिया, जो अभी वट बरक्षबन के फैल गया, अब तो ऐसे ऐसे कॉन्वेंट स्कूल हैं इस देश में, बजरंग बली कॉन्वेंट स्कूल, आपको देखना हो तो मैं दिखा सकता हू बंबई में हैं, ग्रांट रोड के पास है, रेलवे स्टेशन से बिलकुल सटा हूँ, बजरंग बली कॉन्वेंट स्कूल, हाँ, और एक कॉन्वेंट स्कूल है, संतोशी माता कॉन्वेंट स्कूल, एक है सरस्वती देवी कॉन्वेंट स्कूल, एक महावीर स्वामी कॉन्वेंट स्कूल में पढ़ने गई थे लिए मूरखों के मूरख इस देश में पैदा हो गई ना तो अंग्रेज है ना तो हिंदुस्तानी है खिचुडी बनके समाज में पड़े हुए ना उसमें से आप चावल निकाल सकते हैं, ना मूं की दाल का दाना निकाल सकते हैं, ये खिचुड़ी लोगों ने देश का सत्यानाश कर दिया, ये सम मैकोले की संतान है, मैकोले तो छोड़ गया कुछ, जब अंग्रेज गए थे ना, तो रिकॉर्ड्स बताते हैं कि साड़े तीन सो कॉन्वेंट स्कूल थे, पंदर अगस तुनिस सो सेटालीस तक, अब शायद वो तीस पेंतीस हजार हो गए हो तो कोई आश्चर की बात नहीं, अब यूरोप में जो कॉन्वेंट स्कूल है, वैसी ही सिक्षन यहां हो रहा है, यूरोप में क्या होता है न, मैंने असली का पता नहीं, असली का तो कुछ पता नहीं, लावरिस है, किसका है, बाप उसका और कौन है उसकी माँ, तो स्कूल में जो पढ़ाने वाले होते हैं न, टीचर, तो पुरुश है तो फादर, मने ओल्ड एज है तो फादर, और यंग एज है तो ब्रदर, और ओल्ड ल सिस्टर है क्योंकि असली नहीं अब हमने भारतवासियों ने बिना सोचे नकल कर लिया उसका हमारे यहां तो घर में हैं असली और कॉन्वेंट में जा रहा है बच्चा तो वहां होगे नकली और वहां उसको मदर फादर ही बोलना पड़ता है अब भारतिय जी मानते हैं कि मेरी तीन माहें एक ने जनम दिया है बाकी दो प्रेम दे रहें तो माता हैं दो हो सकती हैं तीन हो सकती हैं बाप हमेशा एक ही होता है अब हमारे कॉन्वेंट में पढ़ने वाले नोने हालों के हर एक के दो दो बाप एक तो घर में हैं असली और दूसरे हैं वहाँ नकली और मैं आपको अंग्रेजी की एक शब्द की व्याख्या करता हूँ अंग्रेजी में एक शब्द होता है जो गाली के रूप में इस्तेमाल किया जाता है बास्टर्ड बास्टर्ड वही होता है जिसके दो बाप होते हैं तो हमने अपने अपने नौने हालों को सबको बास्टर्ड बनाने का दंदा शुरू कर दिया है और बड़े गर्व से कहते हैं मेरा बेटा सेंड मेरी कॉन्वेंट में जाता है जीसस कॉन्वेंट में जाता है, फलाने कॉन्वेंट में, ढिमा के कॉन्वेंट में, फिर उन कॉन्वेंटों में बड़ी-बड़ी विचित्र विचित्र चीज़ें सिखाई जाती है, आजकल सिखाया जाता है वेलेंटाइन डे, सेलिबरेट करो वेलेंटाइन डे, ये वेले चलता है यूरोप में लिव इन रिलेशन्शिप माने शादी तो करने नहीं है लेकिन साथ में रहना है और यह क्यों ऐसा है इसमें छुटकारा आसान है सबेरे किया शाम को निकल गए कहीं दूसरे के घर में घुज गए फिर तीसरे के फिर चौते के तो जैसे कुट्ते घूम भारतिय कुट्तों से भी जादा खराब यूरोपियन कुट्ता संस्क्रति भारतिय कुट्ते फिर भी थोड़े वफादार है यूरोप वाले तो उतने भी नहीं है तो यह लेविन रिलेशन्शिप का चक्कर बहुत है और आपको सुनकर आश्यर होगा कि पहले से और आज त अब बिना शादी के रहते हैं तो पत्नियां बदलती हैं माफ करो पत्नी तो हो यह नहीं सकती इस्तुरियां बदलती रहते हैं उनको वह विचित्र विचित्र नामों से संबोधित करते हैं इंग्लेंड में एक नाम चलता है मिसिज मिसिज लॉयड मिसिज टोपनो मिसिज माने ये उसकी रखेल है जिसके नाम से काई माने पत्नी को छोड़ कर कोई भी महिला जिसके साथ आप बिस्तर शेयर करते हैं वो सब मिस्स होती है तो वहाँ तो ये है सारा खेल इस्त्रियां तो शादी के बिना पुरुष तो शादी के बिना तो कभी कभी बीच बीच में योरोपियन लोगों को कुछ अच्छे विचार भी आ जाते हैं तो चौथी शताबदी में आज से लगबग सोले सो साल पहले एक व्यक्ति पैदा हो गए रोम में उनका नाम था वेलेंटाइन वो चर्च के पादरी हो गए उन्होंने भारत का साहित्य कुछ पढ़ा भारती ये साहित्य बहुत जगे फैला है हम सब जानते हैं तो वो पढ़ लिया उनके विचार बदल गए उनका कहना है कि सब को शादी करके ही रहना चाहिए और वो प्रचार करने लगे गाओं गूमके कि भाई शारीरिक संबंद बनाओ तो पहले शादी करो तो राजा जो था उस समय क्लॉडियस नाम का एक राजा था रोम में वो कहता था आप यह क्या बकवास करते हैं वो कहते थे यह बकवास नहीं है बहुत अच्छी जीवन पद्दिती है पूर्वी भारत में पश्चिम भारत में सब जगे यही चलती है वहाँ के लोग बहुत अच्छे हैं इस्तरियां बहुत अच्छी है तो वेलेंटाइन्स आप क्या करते थे कि जो भी शादी करने को तैयार हुआ उसको अपने चर्च में बुलाते थे और उसकी शादी करते थे ये सिलसला उन्होंने 20-25 साल चलाया अब वो राजा बहुत परिशान हो गया तो एक दिन उसने वेलेंटाइन को फासी पर लटकाने का आदेश दे दिया तो 14 फरवरी सन 498 को वेलेंटाइन को फासी पर लटका दिया गया तो जिनकी उन्होंने शादियां कराई थी वो बहुत दुखी हो गए तो उनकी याद में उन्होंने वेलेंटाइन दे मनाना शुरू कर दिया तो ऐसे वेलेंटाइन डे आया अब उनके कॉन्वेंट में वेलेंटाइन डे मनाते हैं अब हमारे भी कॉन्वेंट में चालू हो गया वेलेंटाइन डे, वेलेंटाइन डे यहां तो कोई समस्या नहीं है शादी करके रहने के वहाँ तो शादियां ही नहीं होती है अब हमारे स्कूलों में वेलेंटाइन डे मनाता है तो बच्चे क्या करते हैं? ग्रीटिंग कार्ड खरीते हैं अपनी अम्मा को देते हैं वुड्यू भी मैई वेलेंटाइन फिर बाप को भी दे देते हैं वुड्यू भी मैई वेलेंटाइन इन मूर्खों को पता ही नहीं कि वेलेंटाइन थे कौन इसका मतलब क्या है अम्मा को पूछ रहे हैं वुड्यू भी मैई वेलेंटाइन अभी थोड़े दिन पहले बंबई मेम एक बुजुर्ग आदमी को मिला जिनकी 75 साल की उम्र है उनके पास 18 ग्रीटिंग कार्ड आए वेलेंटाइन डे पर और सब में एक ही वाग वुड्यू भी मैई वेलेंटाइन 75 साल के बुजुर्ग आदमी से लड़कियां पूछ रहे हैं वुड्यू भी मैई वेलेंटाइन ऐसा अदकच्रापन है ये सब कॉन्वेंट मेंसे हमारे बच्चे सीख सीख के निकल रहे हैं और इन कॉन्वेंट स्कूलों में क्या-क्या सब सिखा दिया वो कहता था न मैकॉले मैकॉले ये कहता था कि ये जो कॉन्वेंट स्कूल हम चलाएंगे इनमें सिख्षा मिले ना मिले संसकार अंग्रेजियत के हम जरूर देंगे तो क्या होगा तो कह रहा है वो कि भारतवासी जितने साल इसमें से पढ़कर निकलेंगे न तो वो शरीर से दिखने में भारती होंगे आत्मा से अंग्रेज हो जाएंगे फिर यही हमारी मदद करेंगे और भारत को गुलाम बनाई रखने में व्यवस्था करेंगे तो संसकार देना है उनको तो अपना तो वो दे रहे हैं अब जो कॉन्वेंट में हैं वेलेंटाइन डे सिखा दिया फिर उन्होंने पता नहीं मदर्स डे ठिखा दिया दूद नसीब नहीं है तो चर्च में जो होती है न सिस्टर्स होती है वो अपना दूद उनको उपलब्द कराती है अब आप में से कई लोगों को यह प्रश्णोगा कि बाइलोजिकली यह संभव कैसे है वो नर्स तो माँ बनी नहीं तो उसको दूद कैसे आएगा लेकिन अभी आधुनिक विज्ञान ने यह सिद्ध कर दिया है कि कोई बच्चा लगातार दो तीन दिन तक बिना विवाहित किसी महिला को लगातार इस्तनपान करे तो चौथे पांचवे दिन से दूद आना शुरू हो जाता है तो उनके आँ नर्सिंग जो होती है वो सिस्टर्स के दौरा होती है या नर्सिस के दौरा होती है माँ नहीं करती है लेकिन कभी-कभी साल में कोई एक दिन मनाना हो तो वो Mother's Day मनाते हैं जिस दिन माँ अपने बच्चे को दूद पिलाने के लिए वहाँ जाती है Convent तो उनके यह Mother's Day होता है ऐसे ही उनके यह Father's Day होता है Father's Day का चक्कर क्या है यूरोप के बच्चे वैसे तो घर में रहते नहीं जो गलती से किसी ने रख लिये तो उनको अपने बाप के साथ खाना खाने का अधिकार नहीं है डाइनिंग टेबल पर अपने बाप के साथ वो नहीं बैठ सकते बाप अपने डाइनिंग टेबल पे खाना खाएगा दोस्तों के साथ जब वो चला जाएगा खाना काके तो बाद में बच्चे डाइनिंग टेबल पे बैठते हैं लेकिन साल में कोई एक दिन वो fix करते हैं जब बच्चे बाप के साथ बैठें डाइनिंग टेबल पर उस दिन वो Father's Day मनाते हैं। अब उनके Mother's Day, उनके Father's Day, उनके Brothers Day, उनके Sisters Day या उनका Valentine Day उसके पीछे कुछ कहानिया हैं। हम बिना सोचे समझे, अंधों की तरह से इस पे लग गए हैं। कई बार मैं देखता हूँ अजमेर जैसे शहर में, जैपुर जैसे शहर में, Mother's Day पे रैली निकाली जा रही हैं। प्ले कार्ड लेके बच्चियां अपने अपने हाथ में जा रही हैं। इसकूल कॉलेज उनका छोड़वा दिया जाता है। और ये सब मूर्ख सरकारी अधिकारी किया करते हैं। फिर Father's Day पे निकालते हैं, फिर इस पे निकालते हैं, ये सब तमाशिवाजी, ये मेकॉले हमारे यहां छोड़ के गया। और वो बार-बार कहता था कि हमें संसकार देना है। सिक्षा दे पाएं ना दे पाएं वो मेहतु का नहीं। अंग्रेजियत का संसकार देना है। तिंकू। अब मैं पूछता हूँ कि ये राम देयल और गाहितरी देवी का का टिंकू अगया। ये राम देयल और गाहितरी देवी की बेटी का नाम ऽई। गल बबली डबली। क्या है बबली का मतलब क्या है डबली का मतलब इस तरह के नाम हमने रखे हुए गुज गई अंग्रेज यह था हमारे घज़ में हम सब मातर भाशा में हिंदी है और रोज घर में बोलते हैं ओ राजीव दिक्षित शी इस माई मिसस तो मैं पूछता हूँ रियली शी इस यूर मिसस क्योंकि यूरोप में मिसस का माने धरम पत्नी को छोड़ कर कोई भी महिला और उनकी धरम पत्नी क्याते है ओ राजीव दिक्षित इस माई मिस्टर तो मैं पूछता हूँ रियली क्योंकि यूरोप में मिस्टर का माने पती को छोड़ कर कोई भी पुरुष और मिस्ट तो बहुत ही खराब है मिस्ट है फ्रेंच शब्द है मिस्ट का माने एक ऐसी महिला जो जिन्दिकी भर वैश्यावरती करे शादी ना कर सके वो मिस्ट है हम बड़े गर्व से लिखते मिस्ट फलाना मिस्ट धिमाका मिस्ट ये मिस्ट बिना सोचे समझे और सबसे खतरनाक शब्द यूरोप में हैं अंकल सबसे खतरनाक है क्योंकि जिसके बारे में आपको कुछ बताना ही नहीं हो उसको अंकल बोल दो जिसके बारे मैं नहीं बताना हो उसको आंटी बोल दो हमारे अंकल आंटी कैसे हो सकते हैं या तो चाचा होंगे या तो काका होंगे या तो मामा होंगे या तो मौसा होंगे या तो ताउ होंगे सब कुछ हमारे या निश्चित है अंकल तो बहुत ही अनिश्चित शब्द है आंटी तो और भी मैं को ले छोड़ गया तो हमने अपने बच्चों से मम्मी बोल डैडी बोल ये बुलवाना शुरू कर दिया मम्मी का मतलब है मरा हुआ और डैडी मरे हुए जैसा और बड़े शौक से बुलवाते हैं मम्मी बोल डैडी बोल अब यूरोप में जो भूशा थी ना वो हमारे कॉन्वेंट में घुज गई यूरोप में क्या है टाई लगाना है सूट पहनना क्योंकि ठंड बहुत है हमने यहां पचास डिगरी तेंपरेचर वाले अजमेर में भी टाई लगवा दिया सबको इतनी भेंकर गर्मी है अंदर से पसीना पसीना हो रहा है और कभी-कभी तो रोज में ये द्रश्य देखता हूँ एक दूले राजा जून की गर्मी में शादी करने जा रहा है थ्रीपी सूट और टाई लगा के घोडे पे चड़के बैठे हुए उनको पूछो भाई तुमको सुपर इडियट बनने का यही दिन मिला है कहता है राजी भाई एक दिन तो कर लेने दो तुमको यही दिन मिला है अपनी शादी का ऐसे हमारी भाषा बदल दिया भूशा बदल गया भोजन बदल गया कॉन्वेंट स्कूलों से बच्चे सीख रहे हैं पीजा खाओ, बर्गर खाओ हॉट डॉग खाओ, कोल डॉग खाओ चाओ मीन खाओ, नूडल्स खाओ तो उनका भोजन उनकी भाषा, उनकी भूशा उनका भजन, रॉक म्यूजिक पॉप म्यूजिक, सब कुछ घुज़े अब ये कर दिया सब बंटा था, अब ना तो हम भारती रह पाए, ना अंग्रेज बन पाए, अगर कोई सब्विता खिचली बन जाए, उसका भविश्य बहुत खराब होता है, मुझे कई बार ऐसा लगता है कि या तो हम भारतवासी पूरी ताकत लगा के अपने को अंग्रेज बना ले, नहीं तो पूरी इमांदारी से भारतिय हो जाए, यह अधकच्रे ना रहें पीचों, क्योंकि इस अधकच्रे पने हमारी जेनरेशन्स को पीडियों को खतम कर दिया, तो इस अंग्रेजियत के सिक्षा तंत्र ने जो यूरोप से आया, क्या कईया है आज हमारे देश में, एक दो और उधारन देता हूँ, कॉण्वेंट स्कूलों में किताबें पढ़ाई जाती हैं, जिन में बिलकुल इस पश्ट बच्चों को सुनाया जा रहा है, पढ़ाया जा रहा है कि बगत सिंग तो आतंक वादी, उधम सिंग तो आतंक वादी, चंदरशेखर तो आतंक वादी, और महराजा रंजीत सिंग तो लुटेरे, आप जानते हैं सिख समाज के बहुत प्रतिष्ठित धरम गुरू महराजा रंजीत सिंग, जिनोंने न सिर्फ अंग्रेजों से लोहा लिया, बलकि मुसल्मानों से भी इस देश को बचाया, उनको लुटेरा, हमारे भारत में एक जाती है जिसको जाट कहते हैं, जाटों के बारे में अंग्रेज ये कहा करते थे कि इनकी ताकत बहुत है, इसलिए उन तो मराठा रेजिमेंट बनाया, जाट रेजिमेंट बनाया, क्योंकि इन में ताकत बहुत है, इनका जो डी एने है ना, बहुत स्पेशल किसम का है, लड़ना, लड़ना, मारना, मरना, उनको इसमें मज़ा आता है, कभी भी अपनी जान की परवा नहीं करेंगे, हाँ, किसी के लिए भी जान दे देंगे, ऐसे लोग, तो जाटों को अंग्रेजों ने लिख मारा और कॉन्वेंट इसकूलों में पढ़ाया जा रहा है, अंग्रेजों के जर खरीद गुलाम, अब ये बच्चे बार बार पढ़ रहे हैं, रोज रोज पढ़ रहे हैं, रोज रोज एक अंग्कॉन्वेंट स्कूल की हिस्ट्री की किताब में मैं पढ़के आया, और वो किताब मैंने समाल के रखी हुई है, जहांसी की रानी लक्ष्वी भाई ने भारत की आजादी के लिए कुछ नहीं किया, और उसका जीवन चरित्र लिखा गया है, कि वो एक अंग्रेज अधिकारी जोन लेक के प्रेम और महबत में ही फसी रही जिंदगी बार, जहांसी किरानी लक्ष्वी भाई के बारे, ऐसी सब चीज़ें पढ़ाई जा रही है, और धीरे धीरे हुआ क्या है, इन कॉन्वेंट स्कूलों के बनाए हुए सिलेवस को भारत सरकार ने सारे जिखा है, और हमारे प्रधानमंतरी भी कहते हैं, सच्य सत्यवादी तो अंग्रेजी ही थे, जो हमको ये सब सिखा के गए, ये स्तथी हमारे देश की है, तो ऐसी गंबीर स्तिती में हम सबको सोचना है, आज सिक्षक दिवस है, तो हम सब सोचें कि इस सिख्षा का क्या करें जो यूरोप से आई है और हमारे देश में जड़ जमा के बैठ गई है मुझे बहुत कश्ट होता है आपको ये बताते हुए कि भारत में जो कॉन्वेंट स्कूल चल रहे हैं आप जानते हैं इनके पास सबसे ज़्यादा भूमी है भारत देश की मैंने संसद में एक प्रश्न करवाया था आप यहाँ बैठे हैं मेरे एक दोस्त हैं अखलेश कुमार करके गोरखपुर से और उसके पास के छितर से संसद हैं मैंने का जरा ये पूछ तो लो कि भारत में सरकार के बाद किसके पास सबसे ज़्यादा जमीन है तो उत्तर आया कि सरकार के बाद सबसे ज़्यादा जमीन चर्च और उनके कॉन्वेंट स्कूलों के पास है रेलवे से भी ज़्यादा जमीन इनके पास है और हजारों हेक्टेयर जमीन एक एक रुपए के लीज पर दी गई हजारों हेक्टेयर एक रुपय का लीज, दो रुपय का लीज, माने साल में वो एक ही रुपया देते हैं, हजारों एकड जमीन भारत की इस्तेमाल कर रहा है, और उनकी मिलकियत है, 1820 से अंग्रेजों की सरकार नहीं ये जमीन देना शुरू किया, 2006 तक ये अबाद गती से चालू है, हमारी ही जम सद में एक जब सवाल करवाया तो पता चला कि सरकार का डोनेशन तो 10 प्रतिशती है, बाकी समाज का डोनेशन, अकेले में बुंबई का आंकड़ा आपको दे रहा हूं, बंबई का, बंबई में जितने कॉन्वेंट स्कूल चलते हैं, उसमें 92 परसेंट हिंदू समाज के ल हिंदू समाज के जो पढ़ते हैं बंबई में, कॉन्वेंट स्कूलों में, वो सब विद्यार्थी के माबाप एक साल की फीस के रूप में 18,000 करोड रुपए देते हैं, आप सोचते हैं ये रकम कितनी बड़ी है, राजिस्थान सरकार के बजट का लगभग आधा, बंबई सिर्फ बंबई के गॉन्वेंट, फिर कलकत्ता के कॉन्वेंट, मद्रास के कॉन्वेंट, हैदराबाद के कॉन्वेंट, दिल्ली के, इन सब को मैंने जोड़ना शुरू किया, फिर B-class cities के कॉन्वेंट, जैसे अजमेर है, जैपूर है, ऐसे शहर, फिर C-class, कुल कॉन्वें स्कूलों में साल का भारतिय समाज के द्वारा एक लाख करोड रुपई से जादा का डोनेशन और फीस दी जा रही है हम से पैसा ले रहे हैं और हमारे ही बच्चों का दिमाग गुमा रहे हैं और ऐसे ऐसे दिमाग गुमाए जाते हैं एक कॉन्वेंट स्कूल के खिलाफ मैंन पूच के बस बंद कर देना तो कभी भी वो ड्राइवर बस बंद कर देता है फिर बच्चों को कहता देखो बस खराब हो गई तुमारे भगवान का नाम लो तो बच्चे का नाम लेते हैं हनुमान जी का राम का बस चालू नहीं होती फिर वो कहता देखो तुमारे भगवा तो कमजोर हैं ये तो चालू नहीं हो रहे अब इसा मसी का नाम लो जैसे ही बच्चे इसा मसी का नाम लेते हैं वो तुरंत स्टार्ट कर देता है तो तीन-तीन साल के बच्चों के दिमाग में आ जाता है अरे इसा मसी तो बहुत ताकतवर है फिर वो बच्चे आके अपने घर आज में आपके यहां आने से पहले शाहपुरा एक छोटे से नगर में था तो वहाँ पर राम सनही संप्रदाए के एक बड़े संथ है उन्हों ने तो कहा कि इतना ही नहीं होता कॉन्वेंट स्कूल में आगे भी होता है बच्चे जो छोटे छोटे होते ना जिनके मन भोले वाले हैं उनको एक खेल खिलाया जाता है कि उनके राम और क्रश्न है ना उनकी मूर्तियां बनाई जाती है मैटल्स की और बच्चों को दिया जाता है फिर वो कहते हैं कि सुमिंग पूल में इनको तैराओ तो बच्चे उनको डाल देते हैं वो सब डूब जाती है क्योंकि मैटल्स की तो कहते हैं देखो तुमारे भगवान डूब गए फिर उनी छोटे छोटे बच्चों को काष्ट की मूर्तियां दी जाती है लकडी की इसा मसी की कहते हैं तैर आओ तो वो तैर ने लगती है तो बच्चों को कहते हैं देखो इसा मसी इतने ताकतवर हैं कि वो तैर सकते हैं राम कुरशन तो डूब गए तो तुमको भी दूब तो लोकमाने तिलक्की इस बात को फिर याद करें दुश्मन हमसे ताकतवर है बहिशकार करो और असहयोग करो बाद में गांदी जी ने उसको और तेज से कहा हम इन कॉन्वेंट स्कूलों को और इस एजुकेशन को हटाना चाहते हैं यूरोपियन तो इसके लिए असहयोग करो और बहिशकार करो मतलब मैंने आपसे कहा कि इन बानवे प्रतिशत विद्यार्थी हमारे हैं जो वहाँ पढ़ने जा रहे हैं इनको रोको और हम इसको अपने घर से शुरू करें कि हम अमारे घर के किसी बच्चे को कॉन्वेंट में नहीं पढ़ाएंगे क्योंकि हम उसको बास्टर्ड नहीं बनाएंगे वो इंजिनियर बने न बने डॉक्टर बने न बने कम से कम बास्टर्ड तो न बने इतना अपमान तो न करें हम अपने पिता का तो हम नहीं बेजेंगे हमारे बच्चों तो फिर कहां बेजेंगे जो हमारे स्कूल चलते हैं उनमें बेजेंगे फिर आप कहेंगे उनमें सुख सुविधाएं कम हैं बढ़ जाएंगी जब धनका प्रवाह कॉन्वेंट स्कूलों से भारतिय स्कूलों की तरफ होगा तो सुविधाएं भी बढ़ जाएंगी आप सोचो 18,000 करोड रुपया बंबई के कुछ कॉन्वेंट स्कूल को हर साल मिलता है इतना ही रुपया आरी समाज के गुर्कुलों को मिल जाए या सनातन समाज के लोगों को मिल जाए या किसी और संस्थाओं को मिल जाए जो भारतियता आधारित गूर्कुल चलाते हैं तो वो सुखसुविदाओं वाले हो जाएंगे वो तो धन के प्रवाह को बदलने की जरूरत है अभी धन का प्रवाह कॉन्वेंट स्कूलों की तरफ है तो सुखसुविदाओं वहाँ जादा है हमारे स्कूल पानी से प्यासे है बैठने को जमीन पे टाट पटी नहीं है स्कूल में पढ़ाने के लिए ब्लैक बोर्ड नहीं है सामान ने जरूरतों की चीज़ें जैसे संडास घर होना चाहिए वो भी नहीं है तो ये इसलिए कि धन की कमी है धन का प्रवाह उस तरफ है इसको मोड़ दो तो समाज में एक बहस चले इस पर कि ये कॉन्वेंट इस्कूल आए कहां से है उनके यहां सिक्षा की क्या इस्तिती रही है तो शायद इसमें से एक समझ बने और ये समझ हिंदुस्तान में अगले दो तीन वर्षों में कोई अभियान का सुरूप ले और ये अभियान हिंदुस्तान के इस विश भीज को उखाड़ कर फेंग दे ऐसी भावना मेरे मन में है मैंने इसके लिए एक और प्रयाश शुरू किया है बहुत लोग जब कहते हैं कि राजी भाई विकल्प दो तो हमने खुद अपने इस आज़ादी वचाव आंदुलन की तरफ से छे गुरुकुल बनाना शुरू किया और वो लगबग एक साल में शुरू हो जाए उन सभी गुरुकुलों को वैसे ही पढ़वाना है जैसे कभी 200 साल पहले था वही 18 विशे हमने चुने हैं जो 200 साल पहले पढ़ाई जाए और हमारे गुरुकुलों की ये माननिता रही है कि सिक्षा और विद्या सब के लिए किसी एक के लिए नहीं पैसा है या नहीं ये महत्तु का नहीं है सिक्षा और विद्या हरेक के लिए वो जाती का है धर्म का इससे मतलब नहीं हमारे गुरुकुलों में सभी तरह के विद्यारत आप तो जानते हैं कि भारतिये शास्त्र कहते हैं कि सिक्षा विद्या और नियाए है यह संकल्प से हम शुरू कर अपिर यह चलेंगे कैसे इन Mutta चलाने के लिए विद्द्यारतीओं को हर दिन दो घंटे श्रम दान करना पड़ेगा या तो दो घंटे वह चर्का चलाएं या तो दो घंटे के फैट में काम करें या तो देंगे फीस किसी को नहीं देनी पड़े और हमारा यह मानना है कि जो विद्यारती 14 साल पढ़कर निकल गया कम से कम हरेक के पास धाई से तीन लाख रुपए होगा जो उसके अपने श्रम की कमाई होगी उससे वह अपना कोई व्यवसाय शुरू कर सकेगा 2000 रुपए की नौकरी के लिए नहीं भागेगा होगा और इन सारे गुरुकलों को हम ग्यान आधारित बना रहे हैं डिगरी आधारित नहीं क्योंकि ग्यान उचा होता है डिगरी उची नहीं होती कभी भी अंग्रेजों ने हमको उल्टा फसा दिया ग्यान आधारित हिंदुस को डिगरी में फसा दिया अब हम किसी की भी परीक्षा लेते हैं तो भई तुम्हारे पास डिगरी क्या है डिगरी कोई महत्तुकी नहीं होती है चरक रिशी की क्या डिगरी थी शुश्रुत रिशी की क्या डिगरी थी सांख्य दर्शन की जिन्होंने पूरे दुनिया को ब सूर्य की दूरी प्रत्वी से कितनी है ये आज बोलते हैं नौवी शताग्दी में तो हिंदुस्तानियों को मालूम था कि सूर्य और प्रत्वी की दूरी कितनी है तो ये जितनी महान बातें करने वाले लोग इनके पास किसी के पास डिगरी नहीं थी ग्यान था ग्यान उचा होता है डिग्री नहीं होती है तो हम वही ग्यान आधारित, सिक्षा और विद्या लाना चाहते है अभी शुरू में हम शायद माइनॉरिटी में होंगे लेकिन हर माइनॉरिटी समय में मैजॉरिटी हो जाती है कौन जाने, कल को ये अभ्यान चल पड़ा तो बहुत बड़ा हो जाएगा शुरुआत तो एक दो से ही होती है बड़ा होते होते तो बहुत बड़ा सागर बन जाता है बगत सिंग तो अकेला था, फांसी पे गया उसके साथ सुगदेम, राजगुरू अकेले थे तो होगा, अकेले हम करेंगे तो नहीं होगा तो आप भी इसमें लगें, हम भी लगें है और आप में से जो आरे समाजी हैं उनके लिए तो ये बहुत आसान है मैंने एक पाठिकरम तयार किया है आरे समाज के जितने गुरुकुल भारत में चलते हैं उनको हम वो दे सकते हैं हमारा उस पर कोई copyright नहीं है सब को copy करने का complete right क्योंकि हम मानते नहीं कि ग्यान पर किसी का विशेश अधिकार है ग्यान तो सब के लिए मैंने कहीं से लिया आपको दिया आप किसी और को दे दीजे तो आरे समाज के सबी गुरुकुलों को मैं दे सकता हूँ और दूसरे गुरुकुलों को दे सकता हूँ वहां भी ये साथ साथ शुरू हो जाए हम प्रयास करें आप भी करें तो हो सकता है तीन चार साल में इस देश की सिक्षा का ढाचा और दिशा दोनों बदल जाए ऐसे अभिष्ट की काम ना करके आपके पास आया आपने बड़े द्यान शानती से सुना आपका आभारी हूँ इन बातों को किसी और को भी सुनाइंगे तो और आभारी रहूँगा कुछ बातें ऐसी मैंने कही हूँ जो आपको अच्छी ना लगी हो तो उनको यहीं चोड़कर जाएए उसके लिए माफी चाहता हूँ धन्यवाद दोस्तों सबसे पहले तो चैनल सबस्क्राइब करें फिल लाइक कमेंट और शेयर करें और हाँ हमारा एंडरोइट एप डाउनलोड करना ना भूलें